प्रिय बंधुओं, जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय। मैं निखिल सबलानिया, नई दिल्ली से आज आपको बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के लेख रानाडे, गांधी और जिन्ना सुनाने जा रहा हूँ। यह लेख एक पुस्तक के रूप में भी प्रकाशित हो चुका है। तो आइए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का लिखा लेख रानाडे रानाडे, गांधी और जिन्ना सुनते हैं। मैं आपको यह अवश्य ही बताना चाहता हूँ कि मैं यहाँ के निमंत्रण पर बहुत प्रसन्न नहीं था। मुझे यह डर था कि मैं इस अवसर के अनुकूल विचार व्यक्त करने के योग्य न हो सकूँ। एक साल पहले जब बम्बई में रान, रानडे शताब्दी जयंती मनाई गई थी तो श्रीनिवास शास्त्री को भाषण करने के लिए चुना गया था, क्योंकि कई विशेष कारणों से वह इस कर्तव्य का पालन करने योग्य थे। वे रानडे के जीवन की एक अवधि में उनके समकालीन होने का दावा कर सकते थे। उनको उन्हें परखने और अपने अन्य सहयोगियों के साथ उनकी तुलना करने का अवसर प्राप्त हुआ था। इसलिए वे रानडे के संबंध में विश्वासपूर्वक अपने विचार व्यक्त कर सकते थे और अपनी व्यक्तिगत जान पहचान के आधार पर उनके साथ अपनी घनिष्ठता भी ज़ाहिर कर सकते थे। वे किसी घटना को उद्धृत कर सकते थे और अपने श्रोताओं के सम्मुख रानडे की छवि को उभार सकते थे। इनमें से कोई भी योग्यता मुझमें नहीं लगती। रानडे के साथ मेरा संबंध बहुत ही थोड़ा है। मैंने तो उनको देखा तक नहीं था। रानडे के संबंध में मात्र दो ही घटनाएँ मुझे याद है, जिनको मैं आपको सुना सकता हूँ। मैं सतारा के स्कूल में प्रथम श्रेणी का विद्यार्थी था। 16 जनवरी 1901 के दिन हाई स्कूल बंद हो गया था और सभी लड़कों को छुट्टी मिल गई थी। मैंने पूछा कि स्कूल बंद क्यों हो गया है? मुझको बताया गया कि रानडे गुजर गए हैं। उस समय मैं नौ साल का था। मैं रानडे के संबंध में कुछ नहीं जानता था कि वह कौन थे, उन्होंने क्या किया था। अन्य लड़कों की तरह मैं भी छुट्टी पाकर गदगद था और मैंने यह जानने की चेष्टा तक नहीं की कि आखिर किसकी मृत्यु हो गई थी। दूसरी घटना जो मुझे याद आती है, वह पहली घटना के बहुत बाद की है। एक बार मैं अपने पिताजी के पुराने कागजात के कुछ बंडलों को देख रहा था। मुझे उनमें एक अभिलेख मिला, वास्तव में एक याचिका थी। इसे महार जाति के कमीशंड और नॉन कमीशंड अफसरों ने भारत सरकार के उन आदेशों के विरुद्ध सरकार को दिया था, जो उन्होंने अठारह में महारों की सेना में भर्ती पर प्रतिबंध लगाने के लिए किए थे। मालूम करने पर मुझे बताया गया कि यह उस पिटीशन की प्रतिलिपि है जिसे रानाडे ने पेश जिसे रान रानाडे ने परेशान महारों की कठिनाइयों को दूर करने के लिए लिखा था। इन दो घटनाओं के अतिरिक्त रानाडे के संस्मरण करने के लिए मेरे पास और कुछ नहीं है। उनके संबंध में मेरा ज्ञान व्यक्तिगत रूप से नहीं है। उनके ग्रंथों को पढ़कर या जो कुछ मुझे दूसरों ने बताया उसी से उनके संबंध में मैंने ज्ञान प्राप्त किया है। मुझे आप मुझसे आपको उनके व्यक्तिगत चरित्र के संबंध में कुछ सुनने की आशा नहीं करनी चाहिए। मैं उनके विषय में जो कुछ कहना चाहता हूँ वह यह है कि वे अपने समय के किस प्रकार के सार्वजनिक व्यक्ति थे और भारतीय राजनीति में आज उनका क्या स्थान है। जैसा कि आप जानते हैं, रानाडे के कुछ मित्र हैं जो उनको एक महान पुरुष कहने में संकोच नहीं करते और कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जो अपनी भावना के अनुरूप उनको महान नहीं मानते। इसमें सत्य क्या है? परंतु यह प्रश्न मैं समझता हूँ एक दूसरे ही प्रश्न पर आधारित है, अर्थात क्या इतिहास महान पुरुषों की जीवनी है? यह प्रश्न सार्थक भी है और महत्वपूर्ण भी, क्योंकि यदि महापुरुष इतिहास के निर्माता न होते तो ऐसा कोई कारण नहीं है कि हम उन्हें फ़िल्म अभिनेताओं से हो। वह एक समयानुगत प्राणी है, अर्थात समय के साथ चलने वाला प्राणी है। समय उसको आगे बढ़ाता है, समय ही सब कुछ कराता है, वह खुद कुछ नहीं करता। जो लोग इस धारणा वाले हैं वे मेरे मतानुसार इतिहास की भ्रामक व्याख्या करते हैं। ऐतिहासिक परिवर्तनों के कारणों से कारणों के संबंध में तीन प्रकार की विचारधाराएँ हैं। हमारे सम्मुख ऑगस्टाइन का ऐतिहासिक सिद्धांत है, जिसके अनुसार इतिहास एक दैवी योजना का विवरण है। इसमें मानव जाति सृष्टि के अंत तक, जब तक वह योजना पूर्ण न हो जाए, दुखों को झेलती हुई कार्य करती रहती है। बर्कले की भी एक विचारधारा है। उसकी यह धारणा है कि इतिहास भूगोल और प्राकृतिक प्राकृतिक विज्ञान का निर्माण है। इतिहास भूगोल और प्राकृतिक विज्ञान का निर्माण है। कार्ल मार्क्स ने एक तीसरी विचारधारा की व्याख्या की है। उसके मतानुसार इतिहास आर्थिक प्रभावों का परिणाम है। इन तीनों में से कोई भी इस बात को स्वीकार नहीं करता कि इतिहास महापुरुषों की जीवनी है। वास्तव में वे इतिहास के सृजन में मनुष्य को कोई स्थान नहीं देते। धर्माचार्यों धर्माचार्यों के अतिरिक्त कोई व्यक्ति अगस्टाइन के सिद्धांत को नहीं मानता। जहाँ तक बर्कले और मार्क्स की विचारधाराओं का संबंध है, उनमें कुछ सत्य है, किंतु वे पूर्ण सत्य का प्रतिपादन नहीं करती। उनकी यह अवधारणा पूर्णतः भ्रामक है कि इतिहास के निर्माण में व्यक्तित्व शून्य शक्तियां तो सब कुछ है और मनुष्य कुछ भी नहीं, परंतु यह अवश्य ही मान लेना चाहिए कि इन अव्यक्त शक्तियों के प्रभाव का आधार मनुष्य है। चमक पत्थर सब जगह नहीं होता चकमक पत्थर सब जगह नहीं होता, किंतु जहां यह होता है वहां पर भी चकमक रगड़कर आग पैदा करने के लिए मनुष्य की आवश्यकता पड़ती है। बीज भी सब जगह नहीं होते, परंतु जहां बीज होते हैं वहां उनको पीस कर आटा बनाने और उनसे और उससे आनंददायक शक्तिशाली पेस्ट बनाने के लिए तथा उसके द्वारा खेती की बुनियाद डालने के लिए आदमी की आवश्यकता पड़ती है। बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर धातुएं नहीं होती, किंतु जहां होती है वहां उनसे मशीन बनाने के लिए, जो सभ्यता का आधार है, आदमी की आवश्यकता पड़ती ही है। सामाजिक शक्तियों की ही बात लीजिए। संसार में बहुत सी दुखदायी घटनाएं घटनाएं घटित होती है। उन्हीं में से एक परिस्थिति ऐसी होती है जिसका वर्णन मिस्टर थायर ने स्वरचित थियोडोर रूजवेल्ट की कहानी रूजवेल्ट की जीवनी में किया है। उन्होंने कहा है, प्रत्येक समुदाय, पार्टी या संस्थान में एक समय ऐसा भी आता है जब उसका प्रगति करना थम सा जाता है, उसकी धमनियां सूख जाती हैं, उसके नवयुवकों में कोई उमंगें पैदा नहीं होती, उसके वृद्धजन कोई सुखद स्वप्न नहीं देखते। इसे वह भूतकाल पर निर्भर करती हैं। ऐसे वह भूतकाल पर निर्भर करती हैं और निराश होकर भूतकाल की बातों को ही शाश्वत बनाने की चेष्टा करती हैं। राजनीति में जब यह प्रक्रिया प्राणहीन होने की अवस्था पर पहुंच जाती है तब हम उसे अदमनीय अनुदारवाद कहते हैं और अदमनीय अनुदारता की पहचान यह है कि नेत्र छंद के प्रति अचैतन्य अचैतन्य होने के कारण वह उससे अच्छा होने का उपचार भी नहीं कर पाता। नई परिवर्तित परिस्थितियों के अनुकूल स्वयं को ढालने में असमर्थ होने के कारण वह अतीत की ओर देखने लगता है, जैसे कि एक वृद्ध पुरुष शिथिल होकर अपनी आराम कुर्सी में पड़ा रहता है। दूसरे प्रकार की परिस्थिति पतन की नहीं वरन विनाश की होती है। जब कभी आपातकालीन अवस्था आती है तो इसकी संभावनाएं सर्वदा रहती हैं। प्राचीन ढंग, पुरानी आदतें, पुराने विचार समाज को जीवन प्रदान करने और उसमें प्रगति लाने में असमर्थ होते हैं। जब तक नवीन ढंग प्राप्त नहीं हो जाते तब तक उसके जीवित रहने की कोई संभावना नहीं रहती। कोई भी समाज सरल मार्ग पर गमन नहीं करता।
पतन काल आते ही और विनाश की संभावनाओं में होकर समाज को गुजरना पड़ता है। कुछ बच जाते हैं, कुछ नष्ट हो जाते हैं और दुरावस्था और पतन को प्राप्त होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्या कारण है कि थोड़े ही बच पाते हैं? कार्लाइल महोदय कार्लाइल महोदय ने इसका उत्तर दिया है। अपनी विशेष शैली में कार्लाइल कहते हैं, कोई भी समय विनाश को प्राप्त नहीं होता यदि उस समय को एक बहुत महान, एक श्रेष्ठ और बुद्धिमान पुरुष प्राप्त हो, जिसकी बुद्धि समयानुकूल सत्य को परख सके, जिसकी शक्ति समयानुकूल मुक्ति पथ की ओर ले चलने में समर्थ हो। मेरे मत में यह उन व्यक्तियों के लिए जो इतिहास के निर्माण में मनुष्य को कोई स्थान नहीं देना चाहते, एक निर्णायक उत्तर है। आपत्ति काल में नवीन पथ की खोज से ही आपत्ति से बचा जा सकता है। जब नवीन मार्ग प्राप्त नहीं किया जाता तो समाज का पतन हो जाता है। समय नवीन संभव मार्ग को सुझा देता है, किंतु इससे आगे यह भी कहा जाता है कि समय ही श्रेष्ठ नहीं है, श्रेष्ठ तो मनुष्य का कर्म है। अतः मनुष्य इतिहास के निर्माण का कर्ता धरता है और परिस्थिति जन्य शक्तियां, चाहे वे अमानवीय हों या सामाजिक, यदि इतिहास निर्माण में प्रथम शक्ति है तो ये अंतिम सत्य नहीं है। आखिर किसे महान पुरुष कहा जाए? यदि सैनिक वीरों जैसे सिकंदर, अतिला, सीजर और तैमूरलंग के विषय में कहा जाए तो उत्तर देना कठिन न होगा। सैनिक पुरुष साहस से काम लेते हैं और बहुत से परिवर्तन कर डालते हैं। वे अपने समकालीन व्यक्तियों को अपनी महान विजयों से भरपूर विजयों से पराभूत कर देते हैं। वे महान पुकारे जाने की प्रतीक्षा किए बिना ही महान हो जाते हैं। जिस प्रकार मृगों का मृगराज सिंह होता है, उसी प्रकार वे मनुष्यों में पुरुष सिंह बन जाते हैं। परंतु यह भी समान रूपेण सत्य है कि मानव इतिहास के निर्माण में उनका योग बहुत ही सूक्ष्म होता है। उनकी विजय काल कवलित हो जाती है। यहाँ तक कि नेपोलियन जैसे महान सैनिक ने भी अपनी इतनी विजयों के पश्चात फ्रांस को उससे भी छोटा जैसा उसने प्राप्त किया था। यदि थोड़े फासले से देखा जाए तो वे बड़े ही सामयिक दिखाई पड़ते हैं। यदि आवश्यक हुआ तो संसार चक्र की घटनाओं में वे उसे समाज के अंदर जिसमें वह रहते हैं अपनी स्थायी छाप नहीं छोड़ते। उनके जीवन कार्य और आचार के विस्तृत वर्णन रुचिकार तो हो सकते हैं, किंतु वे समाज को प्रभावित नहीं करते और संपूर्ण समाज के स्वभाव को बदलने लायक नहीं होते। उत्तर देना उस समय कठिन हो जाता है जबकि उपयुक्त प्रश्न ऐसे व्यक्तियों के विषय में पूछा जाता है जो सैनिक अधिकारी नहीं है, क्योंकि उस समय यह प्रश्न परीक्षणों का प्रश्न बन जाता है और परीक्षण भिन्न भिन्न व्यक्तियों के भिन्न भिन्न होते हैं। वीर पूजा को आदर्श मानने वाले कार्लाइल महोदय का अपना अलग ही परीक्षण है। उसे उन्होंने निम्नलिखित शब्दों में व्यक्त किया है। परंतु एक महापुरुष के संबंध में विशेष रूप से पूछा जाए तो उसके संबंध में मैं खोज करने का प्रयत्न करूँगा कि यदि वह सत्य के अतिरिक्त और किसी बात में विश्वास करता है तो वह अविश्वसनीय होगा। मेरे विचार से सत्य उसकी प्रारंभिक बुनियाद है। यह कोई व्यक्ति किसी कार्य को भली भांति नहीं कर सकता यदि उसमें उसके लिए सर्वप्रथम सच्ची लगन न हो। उसे मैं निष्ठावान पुरुष कहता हूँ कि यदि कोई जरा सा भी महापुरुष है तो उसकी कसौटी मेरे मतानुसार सत्यनिष्ठा, एक गंभीर सत्यनिष्ठा ही है। वास्तव में कार्लाइल सत्यनिष्ठा की कसौटी की परिभाषा संक्षिप्त रूप से करने <clears throat> में विशिष्ट हैं और ऐसा करने में उन्होंने अपने पाठकों को अपने सत्यनिष्ठा संबंधी विचारों के प्रति सावधान करते हुए कहा था, वह सत्यनिष्ठा नहीं जो स्वयं अपने को ही सत्यनिष्ठ कहे, जो नहीं है वह सत्यनिष्ठा नहीं हो सकती। उन्होंने कहा, वस्तुतः वह तो बहुत ही तुच्छ विचार होगा, एक उथली आत्मश्लाघापूर्ण पाखंडी सत्यनिष्ठा होगी, केवल अपने आप को संतोष देने वाली। एक महान पुरुष की सत्यनिष्ठा तो ऐसी होती है जिसके विषय में वह कुछ नहीं बोलता और न उसके संबंध में उसे अभिमान ही होता है। इसके विरुद्ध वह अपनी सत्यनिष्ठा में कमी की अनुभूति करता है, जिसके फलस्वरूप एक दिन वह पुरुष सत्यनिष्ठा का ठीक प्रकार से अनुसरण कर सकता है। एक महापुरुष अपनी सत्यनिष्ठा का ढिंढोरा नहीं पीटता, वह कभी अपने संबद्ध होने के संबंध संबंध में ऐसा सोचता भी नहीं। संभवतः वह अपने सत्यनिष्ठ होने के संबंध में किसी से पूछता भी नहीं। मैं यही कहूँगा कि उसकी सत्यनिष्ठा उस पर निर्भर नहीं करती, वरन वह सत्यनिष्ठ हुए बिना रह नहीं सकता। लॉर्ड रोजबेरी ने नेपोलियन के संबंध में जो इतना बड़ा सेनापति था, उतना ही बड़ा प्रशंसक भी था, लिखते हुए एक और कसौटी बतलाई है। इस प्रश्न के पूछे जाने पर कि क्या नेपोलियन महान था, रोजबेरी ने निम्नलिखित भाषा का प्रयोग किया। यदि महान से हमारा आशय विद्वता के साथ चारित्रिक विशेषताओं के समन्वय से है तो नेपोलियन को बिल्कुल भी महान नहीं कहा जा सकता, परंतु यह कि वह सर्वोपरि और असाधारण होने के नाते महान था, हम संदेह नहीं कर सकते। यदि महान महानता मानी जाती है प्राकृतिक शक्ति के लिए प्रमुखता के कारण, मानवता से परे मानवीय गुणों के कारण तो नेपोलियन निसंदेह महान था। इसके अतिरिक्त उस अवर्णनीय चिंगारी को जिसे हम प्रतिभा कहते हैं, उसने अपनी शक्ति और विद्वता के साथ ऐसा प्रस्तुत किया कि उसकी कभी कोई तुलना नहीं की जा सकती। यहाँ एक तीसरी कसौटी भी है जिसे दार्शनिकों या अधिक ठीक प्रकार से कहा जाए तो मानव कर्मों में दिव्य शक्तियों के प्रभाव में विश्वास करने वालों ने कहा है। एक महापुरुष के संबंध में उनका अलग ही मत है। उनके विचार विचारों के संक्षिप्त रूप को भी संक्षिप्त करते हुए जैसा रोजबरी द्वारा कहा गया, कहा जाए तो एक महापुरुष वह है जो संसार में आकर एक महान प्राकृतिक या अपनी प्राकृतिक शक्ति के रूप में एक दंडाधिकारी और एक स्वच्छकार के रूप में जन्म लेकर समाज का परिचालन करते हुए और उसे सही पथ पर ले जाते हुए उसके अंशतः धनात्मक और मुख्यतः ऋणात्मक किंतु सभी प्रकार से पुनरुत्थकारी महान सुधार में रत रहता है। इनमें से सच्ची कसौटी कौन सी है? मेरे निर्णय मेरे निर्णयानुसार सभी आशंक आशंक सभी आशंक है, अर्थात सभी आशंकित है, कोई भी पूर्ण नहीं है। सत्यनिष्ठा एक महान पुरुष की कसौटी अवश्य होनी चाहिए। क्लीमेंशियो महोदय ने एक बार कहा था कि राजनीतिक लोग प्रायः दुष्चरी होते हैं। राजनीति वस्तुतः महान हो ऐसी बात नहीं है, और प्रकट रूप से जिन व्यक्तियों के विषय में उन्होंने यह धारणा बनाई वे अवश्य ही ऐसे व्यक्ति होंगे जिनमें सत्यनिष्ठा का अभाव रहा होगा। तो भी कोई व्यक्ति इस सिद्धांत को स्वीकार नहीं कर सकता कि सत्यनिष्ठा ही प्रारंभिक और प्रमुख कसौटी है, क्योंकि सत्यनिष्ठा ही पर्याप्त नहीं है। एक महान पुरुष में सत्यनिष्ठा का होना आवश्यक है, क्योंकि यह उन सभी गुणों का सार है जिनसे मनुष्य महान कहलाता है। परंतु एक मनुष्य को महान बनाने के लिए उसके पास मात्र सत्यनिष्ठा के अतिरिक्त कुछ और भी होना आवश्यक है। एक मनुष्य सत्यनिष्ठ होते हुए भी मूर्ख हो सकता है और एक मूर्ख एक महापुरुष के गुणों से नितांत विपरीत होता है। वह मनुष्य महान है क्योंकि वह आपत्ति काल में समाज की सुरक्षा का मार्ग बनाता है, परंतु वह क्या वस्तु है जो उसे प्रा, उसे मार्ग प्राप्त कराती है? वह केवल प्रज्ञा के बल पर ही मार्ग प्राप्त कर सकता है। प्रज्ञा प्रकाश है, इसके अतिरिक्त और कोई गुण लाभदायक नहीं हो सकता। अतः यह बिल्कुल स्पष्ट है कि प्रज्ञा और सत्यनिष्ठा के समन्वय के अभाव में कोई मनुष्य महान नहीं बन सकता। क्या एक मनुष्य के निर्माण के लिए यही समन्वय प्राप्त है? इस स्थिति में जैसा मैं समझता हूँ, हमें एक प्रतिष्ठित व्यक्ति और एक महापुरुष में अंतर करना चाहिए, क्योंकि मेरा विश्वास है कि एक महान पुरुष एक प्रतिष्ठित व्यक्ति से बहुत भिन्न होता है। सत्यनिष्ठा और प्रज्ञा एक व्यक्ति को अपने सभी साथियों में प्रतिष्ठित व्यक्ति बनाने के लिए काफी है, परंतु एक महापुरुष के अंदर एक प्रतिष्ठित व्यक्ति से कुछ अधिक विशेषताएं होनी चाहिए। वह विशेषता क्या होनी चाहिए? यहीं पर महापुरुष के संबंध में दार्शनिकों की परिभाषा का महत्व दिखाई पड़ता है। एक महापुरुष सामाजिक उद्देश्य की गतिशीलता द्वारा हेतु परिवर्तित हो और वह समाज के सुदृढ़ाधिकारी और साक्षात्कार की भांति निश्चय ही कार्य करे। ये वे तत्व हैं जो एक प्रतिष्ठित व्यक्ति से एक महापुरुष को भिन्न सिद्ध करते हैं, उसे सम्मान और श्रद्धा का अधिकारी बनाते हैं। क्या रानाडे महान पुरुष थे? अवश्य ही वे अपने शारीरिक रूप से महान थे। विशाल शरीर होने के कारण उनको महादेह कह कर पुकारा जा सकता था। उन आयरिश नौकर की तरह जो अपने मालिक कार्डिनल वाइजमैन को योर एमिनेंस के स्थान पर your immense कहा करता था। वह आशान्वित प्रकृति, प्रफुल्ल स्वभाव, सहनशील वृत्ति और बहुमुखी प्रतिभा वाले पुरुष थे। उनकी सत्यनिष्ठा कभी चारित्रिक गुणों का सुयोग सभी उनकी सत्यनिष्ठा सभी चारित्रिक गुणों का सुयोग थी और उनकी सत्यनिष्ठा उस प्रकार की थी जिसका प्रतिपादन कार्लाइल ने किया था। उनकी सत्यनिष्ठा स्वश्लाघ्य नहीं थी, वह स्वाभाविक सत्यनिष्ठा थी, एक सुनिश्चित गुण। वह एक धारणा की गई हवा नहीं थी। वह अपने शरीर और सत्यनिष्ठा में ही नहीं बड़े थे, उनकी प्रज्ञा भी महान थी। इस बात में कोई संदेह नहीं कर सकता कि रानाडे एक उच्च स्तरीय प्रज्ञावान पुरुष थे। वह केवल अधिवक्ता या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश ही नहीं थे, वह प्रथम श्रेणी के अर्थशास्त्री, प्रथम श्रेणी के इतिहासकार, प्रथम श्रेणी के शिक्षाविद और प्रथम श्रेणी के आध्यात्मिक व्यक्ति थे। वह केवल राजनीतिक नहीं थे, क्योंकि यदि वह राजनीतिक होते तो संभवतः वह महापुरुष नहीं हो सकते थे। जैसा कि अब्राहम लिंकन ने कहा था, राजनीति उन व्यक्तियों का संप्रदाय है जो जनता के हितों के अतिरिक्त भी कुछ हित रखते हैं और जो अधिकांश में एक सामुदायिक रूप से एक ईमानदार व्यक्ति से कम से कम एक कदम दूर रहते हैं। <clears throat> यद्यपि रानाडे राजनीतिक नहीं थे तो भी वे राजनीति के प्रकांड विद्वान थे। वास्तव में भारतीय इतिहास में किसी ऐसे व्यक्ति को कठिनता से खोजा जा सकता है जो रानाडे के समान विद्या की विस्तृतता, बुद्धिमत्ता की विस्तृतता और उनकी कल्पनाशीलता की दीर्घता में समान हो सके। ऐसा कोई विषय नहीं था जिसका उन्होंने अध्ययन न किया हो और उसमें उन्होंने दक्षता प्राप्त न की हो। उनका अध्ययन विश्वव्यापी था और इंच इंच विद्वद्वर थे और इंच इंच विद्वान थे। वे अपने समयानुगत माप के अनुसार ही महान नहीं थे, वरन वे सभी स्तर की माप से महान थे, जैसा मैं बता ही चुका हूँ। महापुरुष होने के लिए कोई दवा कोई दावा व्यक्तिगत या समन्वय पर आधारित सत्य निष्ठा और प्रज्ञा की नींव पर नहीं किया जा सकता। रानाडे भी महान महापुरुष नहीं कहलाते यदि उनमें यही दो गुण होते और अधिक नहीं। उनके महापुरुष होने की उपाधि उनके द्वारा पूरित सामाजिक उद्देश्यों पर निर्भर करती है और निर्भर करती है उस ढंग पर जिससे उन्होंने समाज सेवा की। इस विषय में कोई संदेह नहीं हो सकता। रानाडे इतिहासकार, अर्थशास्त्री और शिक्षाविद होने से अधिक एक समाज सुधारक के रूप में विख्यात थे विख्यात हैं। उनका संपूर्ण जीवन एक अथक सामाजिक सुधार संघर्ष के अतिरिक्त कुछ है ही नहीं। उनके महापुरुष होने की उपाधि उनके इसी समाज सुधारक संघर्षशील आचरण पर आधारित है। रानाडे में परिकल्पना और साहस, जो एक महापुरुष के लिए आवश्यक गुण है, दोनों ही विद्यमान थे और जिन परिस्थितियों में उनका जन्म हुआ था, उनकी परिकल्पना किसी भी दशा में उनके साहस से कम प्रतिभावान न थी। यह कि उनमें पैगंबरों की सी परिकल्पना विकसित हो गई थी, यह कोई आश्चर्य की बात नहीं हो सकती, यदि उस काल का भी ख्याल किया जाए जिसमें उन्होंने जन्म लिया था। रानाडे का जन्म 1842 में किरकी युद्ध के, जिससे मराठा साम्राज्य का अंत हुआ, 24 साल बाद हुआ था। मराठा साम्राज्य के पतन ने विभिन्न लोगों में विभिन्न भावनाओं को उत्तेजित किया था। नाटू सरीखे व्यक्ति भी थे जो इस घटना से पूर्व सह अपराधी थे और कुछ ऐसे भी थे जो इस घटना के बाद सह अपराधी बने। वे इतनी बात से तो प्रसन्न ही थे कि किसी प्रकार ब्राह्मण पेशवा का कुराज तो समाप्त हुआ, परंतु इसमें कोई संदेह नहीं कि इस घटना से संपूर्ण महाराष्ट्र की जनता स्तब्ध रह गई। जब संपूर्ण भारत थोड़ा थोड़ा करके बढ़ते हुए विदेशी शासन का ग्रास बनता जा रहा था, उस समय कम से कम इस छोटे से महाराष्ट्र प्रदेश में एक ऐसी नस्ल के मनुष्य रहते थे जो जानते थे कि स्वतंत्रता क्या थी और जो इसके लिए तिल तिल करके लड़े और पर्वत बनकर उसको प्रस्थापित किया था। ब्रिटिश विजय के बाद उन्होंने वही स्वतंत्रता खो दी जो उनके लिए सर्वाधिक मूल्यवान थी। कोई भी व्यक्ति यह कल्पना कर सकता है कि महाराष्ट्र की प्रतिभा किस प्रकार आच्छादित हो गई थी और उसका क्षितिज किसी प्र, किस प्र, किसी प्रकार समाश्रित था। इस इतनी विशाल आपत्ति के विरुद्ध कैसी प्रतिक्रिया हुई होगी? क्या यह पलायन पराभवता या भवत्वता भवत्वता के प्रति समर्पण, भव्यता के प्रति समर्पण के अतिरिक्त भी कुछ हो सकता था? रानाडे ने किस प्रकार विरोध किया? बहुत ही भिन्नता से। उन्होंने यही आशा बनाए रखी कि गिरे हुए उठेंगे। वास्तव में उन्होंने जीवन उन्होंने वास्तव में उन्होंने नवीन विश्वास को संचारित किया था, जिस पर उनकी यह आशा आधारित थी। मैं उन्हीं के शब्द उद्धृत करता हूँ। उन्होंने कहा, मैं अपने वंश के दो गुणों में विश्वास रखता हूँ। हमारा यह देश सत्यतः आशा स्थल है। हमारा यह वंश श्रेष्ठ वंश है। वे इस आशा और विश्वास के मूसाई सिद्धांत की घोषणा करते शांत नहीं बैठे रहे, बल्कि उन्होंने अपने मस्तिष्क का प्रयोग इस आशा को प्राप्त करने के लिए किया। प्रथम कदम था इस पतन के कारणों का निरपेक्ष विश्लेषण। रानाडे ने अनुभव किया कि यह पतन हिंदू समाज प्रणाली में दोष होने के कारण और जब तक इन कमजोरियों को दूर नहीं किया जाएगा, तब तक आशा पूरी नहीं हो सकती। अतः इस नवीन सिद्धांत के बाद कर्तव्य पुकार उठा। यह कर्तव्य कोई दूसरा नहीं, वरन हिंदू समाज सुधार का कर्तव्य था। अतः सामाजिक सुधार उनके जीवन का मुख्य उद्देश्य बन गया। उन्होंने समाज सुधार की, समाज सुधार का तीव्र आवेग उन्नत किया और उसके लिए ऐसा कोई कार्य नहीं किया, ऐसा कोई कार्य नहीं था जो उन्होंने नहीं किया। उनकी कार्य प्रणाली में सभाएँ, मिशन, उपदेश, भाषण, लेखन, साक्षात्कार, पत्र आदि सभी सम्मिलित थे और सभी अथक उत्साह के साथ कार्यान्वित किए गए। उन्होंने बहुत सी सभाएँ आयोजित की, उन्होंने बहुत से समाचार पत्रों की स्थापना की, किंतु वह इससे संतुष्ट नहीं थे। वह समाज सुधार को बढ़ाने के लिए कुछ अधिक स्थायी, कुछ अधिक वैज्ञानिक साधन चाहते थे। अतः उन्होंने समाज सम्मेलन की स्थापना की, जो एक अखिल भारतीय स्तर की संस्था थी और जो कांग्रेस पार्टी के साथ साथ ही चलती थी। वर्ष प्रतिवर्ष इस सम्मेलन के अधिवेशन होते रहे और वर्ष प्रतिवर्ष रानाडे इसके अधिवेशनों में तीर्थ यात्रा की भांति आते रहे और समाज सुधार के कार्य परिपोषित करते रहे। सामाजिक सुधार के उद्देश्य को पोषित करने में रानाडे ने सबसे रानाडे ने बड़े साहस का परिचय दिया। इस पीढ़ी के बहुत से व्यक्ति इस दावे पर संभवतः हंसेंगे। भारत में जेल जाने का कार्य शहादत का रूप धारण कर चुका था। यह दोनों प्रकार का कार्य माना जाता था, देशभक्ति के साथ साथ साहस का भी। बहुत से लोग जिनको अन्यथा कोई जानता भी नहीं और जिनके विषय में यह ठीक प्रकार से कहा जा सकता है कि वे ऐसे गुंडे थे जिनकी अंतिम शरण राजनीति होती है, वे जेल जाकर शहीद बन गए हैं और उन्होंने बड़ी प्रसिद्धि प्राप्त कर ली है और अधिक क्या कहा जाए। अब वे एकदम चमत्कारी हो गए हैं। इस दृष्टि में कुछ ठोसपन भी आ जाता यदि जीवन उतना यातनाप्रद हो जाता जितना कि वह तिलक और उस पीढ़ी के समय में था जब उन्होंने जेल यात्राएं की थी। जेल जीवन में अब किसी प्रकार की भयंकरताएं समाप्त हो गई हैं। यह तो अब केवल नजरबंदी ही रह गया है। राजनीतिक बंदी अब अपराधी नहीं माने जाते, वे तो अब प्रथम श्रेणी में रखे जाते हैं। वहां पर अब कोई भी दुख सहन करने के लिए नहीं है। उनकी कोई ख्याति नष्ट नहीं होती और अब एकांतवास का दंड भी नहीं है। इसके लिए किसी साहस की आवश्यकता नहीं है। परंतु उस समय जब जेल जीवन यातनामय है, जैसा कि तिलक के समय में था, उस समय यातनाओं के कारण कोई राजनीतिक व्यक्ति समाज सुधारक होने का साहस भी नहीं कर सकता था। अधिकाधिक लोग यह अनुभव नहीं कर पाते कि समाज एक सरकार से भी अधिक अत्याचार और उत्पीड़न कर सकता है। समाज के पास उत्पीड़न के साधन और कार्य क्षेत्र एक सरकार के उत्पीड़क साधन और कार्य क्षेत्र से भी अधिक व्यापक और उससे अधिक प्रभावकारी भी हैं। जाति बहिष्कार से अधिक भयानक और विशाल दंड प्रावधान दंड संहिता में कौन सा दंड प्रावधान है जो इसकी बराबरी कर सके? किसका महान साहस है? समाज सुधारक का, जो समाज को चुनौती देकर स्वयं बहिष्कार को आमंत्रित करता है, या राजनीतिक व्यक्ति का, जो सरकार को चुनौती देकर कुछ माह या साल के लिए जेल जाता है? एक समाज सुधारक और राजनीतिक देशभक्त में एक और विभेद है जो प्रायः दृष्टि से ओझल रहता है। जब एक समाज सुधारक समाज को ललकारता है तो उसे शहीद कहकर जय जयकार करने वाला कोई नहीं होता, कोई उसका मित्र बनने को भी तैयार नहीं होता, उससे अतिशय घृणा और परहेज किया जाता है। परंतु जब राजनीतिक देशभक्त सरकार को ललकारता है तो उसको संपूर्ण समाज का समर्थन प्राप्त होता है, उसकी प्रशंसा की जाती है, सम्मान किया जाता है और उसका संरक्षण के रूप में रुतबा बढ़ जाता है। कौन अधिक साहस का परिचय देता है, समाज सुधारक जो अकेला लड़ता है या राजनीतिक देशभक्त जो विशाल जनसमर्थन के अंतर्गत लड़ता है? इस तथ्य को अस्वीकार करना मूर्खता होगी कि रानाडे ने समाज सुधारक के रूप में साहस का परिचय दिया। वास्तव में उन्होंने एक उच्च श्रेणी के साहस का परिचय दिया, क्योंकि यह भी याद रखना चाहिए कि वे उस समय के व्यक्ति थे जब सामाजिक एवं धार्मिक रीतियां, चाहे वे कितनी ही बड़ी अनैतिक हों, अनुल्लंघनीय मानी जाती थीं और जब उनके संबंध में कोई संदेह या प्रश्न करना मात्र पाखंड ही नहीं वरन असहनीय ईश निंदा और पाप समझा जाता था।
समाज सुधारक के नाते उनका मार्ग सरल नहीं था, बहुत सी दिशाओं में अवरुद्ध था। जिन लोगों का वे सुधार करना चाहते थे, उनकी भावनाओं की जड़ अतीत में गहराई से जमी हुई थी। उनका विश्वास था कि उनके पूर्वज सर्वाधिक बुद्धिमान और सर्वश्रेष्ठ पुरुष थे और समाज प्रणाली जिसे उन्होंने सृजित किया था सर्वश्रेष्ठ आदर्शों पर आधारित थी। जो कुछ समाज में रानाडे को लज्जाजनक और भ्रामक लगता, उनको वही अपने धर्म का पवित्र आदेश प्रतीत होता था। यह सर्व साधारण जन का भाव था। विद्वद्वर्ग के विचारधाराओं में विभक्त था। विभिन्न विभिन्न दो विद्वद्वर्ग विद्वान वर्ग दो विचारधाराओं में विभक्त था। एक विचारधारा जो अपने विश्वास विश्वासानुसार धर्मप्राण थी, परंतु दृष्टि वालों के विचार से अराजनीतिक अराजनीतिक थी, और दूसरी विचारधारा जो अपने विश्वास अनुसार आधुनिक थी, किंतु मूलतः अपने लक्ष्य एवं उद्देश्यों के लिए राजनीतिक थी। पहली विचारधारा के नेता माननीय चिपलूणकर थे और दूसरी के तिलक। दोनों रानाडे के सम्मिलित विरोधी थे। वे उनकी राह में जितनी कठिनाइयां उत्पन्न कर सकते थे, करते थे। उन्होंने समाज सुधार के ध्येय को ही सर्वाधिक हानि नहीं पहुंचाई, वरन जैसा अनुभव से प्रतीत होता है, उन्होंने भारतीय राजनीतिक सुधार को भी सर्वाधिक हानि पहुंचाई। अराजनीतिक या या धर्मप्राण विचारधारा के लोग विश्वास करते थे। हीगल के दृष्टिकोण से यह मेरे लिए एक पहेली है, अर्थात आदर्श को वास्तविक बनाना और वास्तविक को आदर्श रूप प्रदान करना। इस प्रकार यह एक भयंकर भ्रांति थी। हिंदू धार्मिक एवं सामाजिक प्रणाली इस प्रकार सामाजिक प्रणाली इस प्रकार की है कि आप इसके आदर्श रूप को वास्तविकता प्रदान करने में अग्रसर नहीं हो सकते, क्योंकि वह आदर्श ही दोषपूर्ण है। न आप वास्तविक को आदर्श की ऊंचाई तक पहुंचाने का प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि वास्तविकता, उदाहरणार्थ वर्तमान कार्य कारण की स्थिति दूषिततर से दूषिततम दूषितम है। यह कोई अतिशयोक्ति नहीं है। हिंदू धार्मिक प्रणाली को लीजिए या सामाजिक प्रणाली को, और उसकी सामाजिक उपादेयता और सामाजिक न्याय के दृष्टिकोण से परीक्षण कीजिए। यह कहा जाता है कि धर्म अच्छा होता है जब वह प्रारंभ होता है, परंतु हिंदू धर्म प्रारंभ से ही खोटा सिक्का है।
इसने हिंदू समाज पर सर्वाधिक आकर्षक और अपमानजनक प्रभाव डाला है। यह अपने रूप और अस्तित्व की दृष्टि से नीत्शे का धर्म है। अत्यंत पूर्व काल में नीत्शे ने मनु मनु के रूप में जन्म लेकर वही धर्मादेश दिए जिसे मनु ने उपदेशित किया। यह वह धर्म है जो वास्तव में स्वतंत्रता, समता और बंधुता की स्थापना नहीं करता। यह ऐसा धर्मादेश है जो नीत्शे के अति मानव ब्राह्मण को संपूर्ण हिंदू समाज द्वारा पूजित घोषित करता है। यह प्रतिपादित करता है कि आदर्श पुरुष और उसका वर्ग अर्थात ब्राह्मण वर्ग मात्र ही जीवित रहने और शासन करने के लिए पैदा हुआ है। अन्य सब और किसी कार्य के लिए नहीं, केवल उनकी सेवा करने के लिए पैदा हुए हैं। उनका जीवन स्वयं जीवित रहने के लिए नहीं है और उन्हें अपने व्यक्तित्व की उन्नति करने का कोई अधिकार नहीं है। यही हिंदू धर्म का धर्मोपदेश है। हिंदू दर्शन भले ही वह वेदांत, सांख्य, न्याय, वैशेषिक ही क्यों न हो, अपनी परिधि में ही हिंदू धर्म को अप्रभावित रखना रखता हुआ घूमता रहता है। उसको हिंदू धर्मोपदेश का विरोध करने का साहस कभी नहीं हुआ। सर्वमिदं ब्रह्म का हिंदू दर्शन केवल बौद्धिक विषय बनकर रह गया है। यह सामाजिक दर्शन कभी भी नहीं बना। हिंदू दार्शनिकों ने दोनों को, अपने दर्शन और मनु को, दोनों हाथों में अलग अलग पकड़ रखा है। दाहिने हाथ को यह पता नहीं कि बाएं हाथ में क्या है। हिंदू को अपने अनैक्य से कभी दुख नहीं होता। उसकी सामाजिक प्रणाली जैसी निकृष्टतम वस्तु क्या कुछ और हो सकती है? जातिवाद स्वयं चतुर्वण्य का पुनर्भव रूप है, जो कि हिंदू धर्म का आदर्श सिद्धांत है। कोई व्यक्ति जो जन्मजात मूर्ख नहीं है, इस चतुर्वण्य को समाज का आदर्श रूप किस प्रकार स्वीकार कर सकता है? व्यक्तिगत और सामाजिक रूप में यह मूर्खता और अपराध है। एक वर्ग केवल एक को ही शिक्षा और विद्वता का अधिकार हो, एक वर्ग मात्र एक वर्ग ही अस्त्रधारी हो, एक वर्ग मात्र एक वर्ग ही व्यापारी हो, एक वर्ग मात्र एक वर्ग ही सेवा करे। एक व्यक्ति के लिए इसके परिणाम सुस्पष्ट हैं। आपको ऐसा व्यक्ति कहाँ मिल सकता है जिसके पास जीविकोपार्जन के लिए कोई साधन न हो, जो अपनी शिक्षा को अधपतित नहीं करेगा? आपको एक ऐसा अशिक्षित और असंस्कृत सैनिक असंस्कृत सैनिक कहाँ मिल सकता है जो अपने अस्त्रों का प्रयोग केवल ब्राह्मणवाद की सुरक्षा एवं अपरिवर्तन के लिए करे और विनाश के लिए नहीं करेगा? आपको ऐसा व्यापारी कहाँ मिल सकता है जिसकी स्वाभाविक प्रवृत्ति केवल अनुसरण करने के अतिरिक्त और कुछ न हो, जो असभ्य के स्तर तक नीचे नहीं आएगा? आपको ऐसा नौकर कहाँ मिल सकता है जो शिक्षा प्राप्त नहीं करे, जो अस्त्र धारण नहीं करे, जो अपने निर्माता के अनुसार के निर्माता अर्थात ईश्वर की इच्छा अनुसार मनुष्य बनने योग्य किसी अन्य जीविकोपार्जन के साधन को अधिकृत न करे। यदि यह धर्म व्यक्ति के लिए विषम है तो समाज के लिए मर्मांतक है। किसी सामाजिक ढांचे का सुखद ऋतु में भला रहना ही पर्याप्त नहीं है, वह झंझावातों को भी सुऋतु में परिवर्तित करने के योग्य हो। क्या हिंदू जाति प्रथा तेज आंधी और आक्रामक वायु का सामना कर सकती है? यह सुस्पष्ट है कि वह इनका सामना नहीं कर सकती। या नहीं तो पर्याप्त सुरक्षा हो या आक्रमण के सम, समय समाज अपनी सभी शक्तियों को सुसंगठित करने में समर्थ होना चाहिए। विभिन्न जातियों में विभाजित और अपरिवर्तनशीलता के रूप में निर्धारित कर्तव्य कर्मों वाले समाज का अपनी शक्ति को सुसंगठित करने का कौन सा ढंग है? किसी की सुरक्षा किस प्रकार की जा सकती है यदि उसकी सेना को आपातकाल में बढ़ाया ना जा सके? यह भगवान बुद्ध नहीं है जिन पर सत्य और अहिंसा के धार्मिक सिद्धांतों के कारण हिंदू समाज को निर्बल बनाने का आरोप लगाया जाता है। यह ब्राह्मणवाद का सिद्धांत है जो देश की पराजय के लिए ही उत्तरदायी है, वरन हिंदू समाज के पतन के लिए भी पूर्णतः उत्तरदायी है। समाज के ऊपर हिंदू धार्मिक सामाजिक सिद्धांतों के अधः पतनकारी पीड़ा के विषय में मैंने जो कुछ कहा है वह आप में से कुछ लोगों को अवश्य बुरा लगा होगा, परंतु सत्य क्या है? क्या इस आरोप का खंडन किया जा सकता है? क्या विश्व में कोई ऐसा समाज है जिसमें अस्पर्श्य, अनिकटगम्य, अप्रतिबिंब्य और अदृष्टव्य व्यक्ति रहते हों? क्या कोई ऐसा समाज है जिसकी एक जनसंख्या अपराध जीवी हो? क्या कोई ऐसा समाज है जिसमें आज भी आदिवासी हों जो जंगलों में रहते हों, जिनको कपड़ा पहनना भी ना आता हो? जरा सोचिए, ऐसे व्यक्तियों की संख्या कितनी है? क्या यह सैकड़ों की बात है? क्या यह हजारों की बात है? मैं कहता हूँ मैं कहता हूँ भले ही उनकी संख्या नगण्य हो, दुख तो इस बात का है कि उनकी संख्या करोड़ों में है। करोड़ों अस्पर्श्य, करोड़ों अपराधजीवी, करोड़ों वन्यजीवी। यह देखकर आश्चर्य होता है कि क्या हिंदू सभ्यता भी कोई सभ्यता है या मानवता का कलंक है। यह तो सिद्धांत के विषय में बात हुई। जब Ranade संसार के रंगमंच पर प्रकट हुए, उस समय की परिस्थितियों की ओर चलिए। तत्कालीन परिस्थितियों का वे जिस अधःपतन की स्थिति में पहुंच चुकी थी, उस समय का अनुभव करना असंभव है। जब अंग्रेज लोग यहाँ आए तो उनको Ranade जैसे सुधारकों का सामना करना पड़ा। मैं विद्वान वर्ग की दशा से विद्वत वर्ग की दशा से प्रारंभ करता हूँ। किसी संस्कृति या सभ्यता का पोषण और पथदर्शन अवश्य ही उसके बुद्धिजीवी वर्ग पर निर्भर करता है। यहाँ के बुद्धिजीवी ब्राह्मण थे। भारत की प्राचीन हिंदू व्यवस्था के अनुसार।
ब्राह्मण पुरोहिताई के लाभों का उपभोग करता था। ब्राह्मण को प्राणदंड नहीं दिया जा सकता था, चाहे वह हत्या का ही अपराधी क्यों न हो। ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसके इस विशेषाधिकार को अठारह सौ सत्ताईस तक बरकरार रखा। इसमें कोई संदेह नहीं कि वह पृथ्वी का गणमान्य व्यक्ति है, किंतु क्या उसमें कोई गणमान्यता रह गई थी? उसके व्यवसाय में कोई श्रेष्ठता नहीं रह गई थी? वह एक अनिष्टकर प्राणी हो चुका है। ब्राह्मण ने सुव्यवस्थित रूप से समाज का शिकार किया और धर्म से अनुचित लाभ उठाया। पुराण और शास्त्र जिनकी उसने छकड़ों भर रचना की, सब ऐसे विधानों से भरे पड़े हैं जिनका उपयोग उसने गरीब, अशिक्षित और अंधविश्वासी जनता को मूर्ख बनाने, ठगने और धोखा देने के लिए किया। इस भाषण में उनका विवरण देना असंभव है। मैं केवल कई उत्पीड़क उपायों का ही उल्लेख कर सकता हूँ जिनके द्वारा ब्राह्मणों ने अपने अधिकार और विशेषाधिकारों का हिंदुओं से नकद लाभ उठाने के लिए ठीक से प्रयोग किया। जो इसको अधिक जानना चाहते हैं वे सत्रह सौ पचानवे के रेगुलेशन नंबर 21 की प्रस्तावना को पढ़कर देखें। उसके अनुसार यदि कोई ब्राह्मण किसी वस्तु को प्राप्त करना चाहता था जिसको वह अपने शिकार से उसकी इच्छानुकूल प्राप्त नहीं कर सकता था, तो वह बहुत से उत्पीड़क उपायों का प्रयोग करता था, जैसे अपने शरीर को चाकू या उस तरह से खरोंचना या जहर खाकर मर जाने की धमकी देना। अपने स्वार्थी उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए या सामान्य तरीके के लिए या क्या यह सामान्य तरीके थे जिन्हें ब्राह्मण काम में लाता है? इनके अतिरिक्त कुछ और भी तरीके थे जिन्हें ब्राह्मण हिंदुओं को उत्पीड़ित करने के लिए काम में लाता था। ये उतने ही असाधारण थे जितने कि निर्लजतापूर्ण। एक सामान्य प्रथा यह थी कि शिकार के घर के सामने एक गोल घेरा बनाते थे जिसके बीच में लकड़ियों का ढेर लगा दिया जाता था। उसके अंदर एक बुढ़िया ब्राह्मणी को जलाने के लिए तत्पर करके बिठा दिया जाता था। इस प्रकार का एक और तरीका था बीवी बच्चों को अपने शिकार की आंखों के सामने बिठाकर उनके सिर उड़ाने की धमकी देना। एक और तरीका था धरना, अपने शिकार की देहरी पर भूख हड़ताल करना। यह तो कुछ भी नहीं है। ब्राह्मणों ने तो अब्राह्मणों की स्त्रियों को भी दूषित करने का तरीका प्रारंभ कर दिया था। यह प्रथा कालीकट के जमोरिन और वैष्णवों के वल्लभाचार्य संप्रदाय में प्रचलित थी। आप देखिए ब्राह्मण पतन के कितने गहरे गर्त में जा पड़े थे। यदि बाइबल की कथा अनुसार नमक अपने नम, नमकीनपन को छोड़ दे तो वह चीजों को कैसे नमकीन बनाएगा? कोई आश्चर्य नहीं यदि हिंदू समाज ने अपने सदाचारिक नियमों को इस भयावह स्थिति में गंवा दिया तो। ईस्ट इंडिया कंपनी को इस सदाचारी अधःपात को रोकने के लिए 1819 में कानून नंबर सात पास करना पड़ा। इस अधिनियम की प्रस्तावना बतलाती है कि वेश्यावृत्ति के लिए लोगों के घरों से पत्नियों, लड़कियों को भगा ले जाने के लिए कुटनी स्त्रियों को पूरी तरह काम पर लगाया जाता था और पुरुषों के लिए अपनी स्त्रियों और लड़कियों को छोड़ देना एक सामान्य प्रथा थी। स्वविवेक नाम की कोई चीज नहीं रह गई थी और विवेक के अभाव में सामाजिक दोषों के विरुद्ध सामूहिक आवाज उठाने की किसी की हिम्मत नहीं थी। निसंदेह ब्राह्मणों की जीविका होने के कारण वे इन सामाजिक दोषों की रक्षा करने में रत थे। उन्होंने अस्पृश्यता की रक्षा की, जिसके कारण करोड़ों मनुष्य दास और अपराधी बना दिए गए। उन्होंने जाति की रक्षा की, कन्या विवाह की रक्षा की और कन्या बाल विवाह की रक्षा की और बलात् वैधव्य अर्थात विधवा रहने रहे की रक्षा की, जो जाति प्रथा के दो स्तंभ थे। ये आप हम बाबा साहेब का भाषण सुन सकते हैं यूट्यूब पर, भारत में जातियाँ। उन्होंने सती प्रथा की रक्षा की और उन्होंने श्रेणीबद्ध असमानतामय अनुलोम प्रतिलोम नियम के साथ जाति प्रथा की रक्षा की, जिनके कारण राजपूतों ने अपने परिवारों में जन्मी हजारों लड़कियों को जान से मार डाला। कैसी लज्जा, कैसा पाप! क्या ऐसा समाज सुसंस्कृत राष्ट्रों के सम्मुख अपना कलंकित मुख दिखा सकता है? क्या ऐसा समाज जीवित रह सकता है? इसी प्रकार के प्रश्न थे जिन्हें रानाडे पूछा करते थे। उनका अंतिम निर्णय यही था कि केवल एक दशा में इसे बचाया जा सकता है, अर्थात कष्ट साध्य सामाजिक सुधार द्वारा। रानाडे सबसे बड़े विरोध रानाडे सबसे बड़े विरोधी राजनीतिक विचारधारा के विचारधारा के बुद्धिजीवी वर्ग के थे। इन राजनीतिक लोगों ने एक नई थीसिस बनाई थी। इस नवीन थीसिस के अनुसार राजनीतिक सुधारों को सामाजिक सुधारों से प्राथमिकता प्राप्त होनी आवश्यक थी। इस संबंध में एक से दूसरे मंच तक बहसें की गई और इसकी पुष्टि बम्बई उच्च न्यायालय के न्यायाधीश जस्टिस जस्टिस तैलंग तथा एक सुचतुर वकील की कानूनी दलीलों द्वारा की गई। इस प्रतिपादन ने लोगों को आकर्षित किया। यदि सामाजिक सुधार आंदोलन के मार्ग विरोध मार्गावरोध मार्ग के विरुद्ध का कोई एक अकेला कारण था।
तो वह यही राजनीतिक सुधारों की दुहाई देना था। यह प्रतिपादन असमर्थनीय है और मुझे यह कहने में तनिक भी हिचक नहीं है कि रानाडे के विरोधी गलत थे और इस विचार को आगे बढ़ा बढ़ाकर उन्होंने देश के सर्वोत्तम हित की हानि की। वे कारण जिनके आधार पर न्यायमूर्ति माननीय तैलंग ने राजनीतिक व्यक्तियों को समर्थन किया, निसंदेह तार्किक थे, परंतु वह बिल्कुल भूल गए कि तर्क कभी हेतु नहीं होता और इसकी समरूपता प्रमाण नहीं बनती। न उनको सामाजिक और न राजनीतिक कार्यों के आपसी संबंध का वैसा ही ज्ञान ही था जैसा कि रानाडे को था। हमें इस प्रतिपादन के ज्ञान सम्मत हेतुओं का परीक्षण करना है। वे हेतु जो इस विषय में बतलाए गए, बहुत चित्ताकर्षक नहीं थे, किंतु मैं तो इस संबंध में सर्वाधिक प्रभावशाली तर्कों का, जो इस विषय में किए जा सकते थे, उत्तर देने को तैयार हूँ। फिर भी प्रतिपादन सिद्ध नहीं हो सकेगा। निम्नोक्त हेतु मुझे बहुत प्रभावशाली ढांचे, प्रभावशाली जचे। प्रथम तो यह कहा गया कि हम राजनीतिक सत्ता को पहले चाहते हैं, क्योंकि हम जनता के अधिकारों की रक्षा करना चाहते हैं। यह तर्क अमरीकी राजनीतिज्ञ जेफरसन द्वारा प्रतिपादित सरकार की समिति प्रणाली के सिद्धांत पर आधार, सिद्धांत के आधार पर दिया गया है। किंतु जेफरसन के मतानुसार राजनीति का अर्थ था केवल पुलिस प्रबंधन करना, ताकि जनता के अधिकारों की रक्षा बिना रुकावट के हो सके। मान लीजिए यह सिद्धांत ठोस है तो प्रश्न उठता है, सरकार को पुलिस प्रबंधन करने की क्या आवश्यकता है? यदि जनता के कोई अधिकार ही पुलिस प्रबंध को सारभूत गंभीर विषय बनाने से पूर्व अधिकारों का होना परमावश्यक है। यह प्रतिपादन की राजनीतिक सुधार सामाजिक सुधारों से पूर्व स्वयं ही एक असंगत स्थापना है। जब तक कि यह विचार स्थापित न हो जाए कि सरकार को उन्हीं लोगों की रक्षा करनी है जिनको विहित अधिकार प्राप्त हो और उनको दंडित करना है जिनके पास कोई अधिकार नहीं है। इस संबंध में जो दूसरा आधार है कि वे लोग राजनीतिक सत्ता इस, इसलिए चाहते हैं क्योंकि वे प्रत्येक व्यक्ति के लिए कुछ मूल्याधिकारों की विधि द्वारा स्थापना करना चाहते हैं और इस प्रकार के अधिकारों की विधि विवाह विहिता तब तक प्राप्त नहीं की जा सकती जब तक पहले राजनीतिक सत्ता प्राप्त न कर ली जाए। यह वास्तव में बहुत ठोस तर्क लगता है, किंतु क्या इसमें कुछ तत्व नजर आता है? अमरीकी संविधान में मूल अधिकारों का विधायन हो जाने और क्रांतिकारी फ्रांस द्वारा विधान में सम्मिलित किए जाने के बाद वह बहुत प्रचलित हो गया है। प्रत्येक व्यक्ति को मूल अधिकारों की भेंट के भेंट से पुरस्कृत करने का विचार बहुत ही सराहनीय है। प्रश्न उठता है, उनको प्रभावकारी कैसे बनाया जाए?
प्रचलित दृष्टिकोण यह है कि जैसे ही अधिकारों का विधायन हो जाता है, उनकी रक्षा की जाती है। फिर भी फिर यह भी एक अनुचित अनुमान है। यह अनुभव से सिद्ध है कि अधिकारों की रक्षा विधि से नहीं वरन समाज की सामाजिक और सदाचारणीय विवेकशीलता से की जाती है। यदि सामाजिक प्रचेतना इस प्रकार की है कि वह उन अधिकारों को मान्यता प्रदान करे जिन्हें कानून विधायन विधायन के लिए चुना जाता है तो वे अधिकार सुरक्षित रहेंगे। परंतु यदि समाज द्वारा मूल अधिकारों का विरोध किया जाता है तो कोई कानून, कोई संसद, कोई न्यायपालिका उनकी ज़िम्मेदारी शब्द के सही अर्थ में नहीं ले सकती। अमेरिका के निग्रो लोग, जर्मन के यहूदी और भारत के अछूतों के लिए मूल अधिकारों का क्या प्रयोजन है? बर्क के कथानुसार असंख्य लोगों को दंडित करने की कोई पद्धति नहीं पाई जाती है। कानून एक निस्संग दुर्दांत अपराधी को दंडित कर सकता है। वह जान वह जनता की उस पूरी जमात के विरुद्ध कभी क्रियान्वित नहीं किया जा सकता जो उसकी अवज्ञा करने के लिए कृतसंकल्प है। सामाजिक प्रचेतना कोलरिज के शब्दों में है, वह चैतसिक शांत अभ्रष्ट विधायक जिसके बिना सभी शक्तियाँ केवल प्रतिरोध बन जाती है, सभी मूल और अनमूल अधिकारों का केवल संरक्षक है। राजनीतिक व्यक्तियों का तीसरा वर्ग स्वराज अधिकार पर आधारित हो सकता है। यह कि स्वराज एक सुराज्य से श्रेष्ठतर होता है, एक सामान्य रोदन है। कोई व्यक्ति इसको इस नारे से अधिक महत्व नहीं दे सकता और सभी यही चाहेंगे कि स्वराज सुराज भी होना चाहिए। इसमें भी कोई संदेह नहीं है कि राजनीतिक सुराज लाना चाहते थे और उनका ध्येय था लोकतंत्रीय सरकार की स्थापना करना। परंतु उन्होंने स्थिर भाव से यह विचार नहीं किया कि क्या लोकतंत्रीय स्वराज्य लाना संभव है। उनका विवाद क्रमिक हेत्वाभास हेत्वाभास पर आधारित था। लोकतंत्रीय सरकार से पूर्व लोकतंत्रीय समाज की विचार समाज का विचार किया जाना चाहिए। यदि लोकतंत्रीय समाज नहीं है तो औपचारिक लोकतंत्रीय सरकार का <clears throat> कोई महत्व नहीं होगा और वह वास्तव में अनुपयुक्त होगी। राजनीतिज्ञों ने यह अनुभव कभी नहीं किया। लोकतंत्र सरकार का रूप नहीं था, वह तो अनिवार्यतः समाज का स्वरूप था। लोकतंत्र के लिए यह आवश्यक नहीं कि वह एकता उद्देश्यपूर्ण समाज, जनहितों के प्रति भक्ति और लोकतंत्र दो तत्वों से निर्भ्रांत रूप से माना जाता है। पहला है मानसिक भाव, अपने साथियों के प्रति आदर और सम्मान का भाव। लोकतंत्र विशेषाधिकार प्राप्त व्यक्तियों और अविशेषाधिकार प्राप्त व्यक्तियों के विभेद में परिणत होने वाले अलगाव और बहिष्करण से असंगत से असंग और विरुद्ध होता है। दुख का विषय है कि रानाडे के विरोधियों ने कभी इस तथ्य का अनुभव नहीं किया। किसी भी कसौटी पर परखा जाए, परिणाम यही निकलेगा कि रानाडे ने इस विरोधी परिस्थिति में जो पक्ष लिया और जो कार्य आयोजित कर उन्होंने चलाया वह सही था और यदि राजनीतिक सुधार के पूर्व वांछनीय नहीं तो उसका मूलाधार अवश्य था। रानाडे यही तर्क प्रस्तुत करते थे कि हिंदू समाज में ऐसे कोई अधिकार नहीं थे जिनको मनुष्य का सदाचार भाव मान्यता दे सके। यहाँ तो विशेषाधिकार थे और अयोग्यताएं थी। कुछ थोड़े से मनुष्यों के विशेषाधिकार थे और बृहद बहुमत के लिए अयोग्यताएं। रानाडे ने लोगों को अधिकार प्राप्त करने के लिए संघर्ष किया, अधिकार प्राप्त कराने के लिए संघर्ष कराया। रानाडे हिंदू समाज की उस प्रचेतना को शक्तिशाली बनाना चाहते थे जो मरणासन्न और साथ ही रोगग्रस्त हो गई थी। रानाडे ने उस वास्तविक सामाजिक लोकतंत्र को स्थापित करने का लक्ष्य बनाया जिसके बिना वास्तविक और स्थायी राजनीतिक लोकतंत्र नहीं आ सकता था। दो विरोधी दृष्टिकोणों में संघर्ष था और उस प्रश्न पर कुंडलित हो गया था जो राष्ट्र को जीवित रखने, राजनीतिक स्वतंत्रता और सदाचार भाव के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। रानाडे इस मत के थे कि सदाचार शक्ति राजनीतिक स्वतंत्रता से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। यही दृष्टिकोण महान यूनानी इतिहासकार लैकी का भी था, जो इतिहास के साव, सावधान और तुलनात्मक अध्ययन के बाद इस निष्कर्ष पर पहुंचा था कि किसी राष्ट्र की शक्ति और समृद्धि की नींव डाली जाती है उसके पवित्र गृहस्थ जीवन, व्यापारिक शुद्धता व सच्चाई, सदाचार के उच्च स्तरीय आधार पर और उसकी सार्वजनिक शक्ति की नींव डाली जाती है उसके सरल स्वभाव, साहस, सत्यनिष्ठा और ऐसे निर्णयों पर जो सच्चरित्रता पर उतने ही आधारित हों जितने की बुद्धिमत्ता, आधुनिकता और दृढ़ता के आधार पर। यदि आप किसी राष्ट्र को यदि आप किसी राष्ट्र के भविष्य के विषय में अपना बुद्धिमत्तापूर्ण निर्णय निर्धारित करें तो आप सावधानी से इस बात की जांच कीजिए कि ये गुण बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं। सावधानी से निरीक्षण कीजिए कि जन जीवन में किस प्रकार के गुण अधिकतर व्यापक हैं। क्या चरित्र को अधिक महत्व दिया जाता है या कम? क्या वे मनुष्य को राष्ट्र के सर्वोच्च पदों पर कार्य करते हैं ऐसे व्यक्ति हैं जिनके निजी जीवन के विषय में दलगत भावना से दूर रहकर देखने वाले सुयोग्य, निर्णायक, सच्चा आधार आदर प्रकट कर सकते हैं? क्या वे अपनी आस्थाओं के प्रति सत्यनिष्ठा, सुसंगत जीवन और निर्विवाद एकता के अधिकारी हैं? इस विचारधारा के अनुसार पर्यवेक्षण करके ही आप राष्ट्र की सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र की सर्वश्रेष्ठ और प्रामाणिक जन्मपत्री बनाकर दिखा सकते हैं। रानाडे केवल बुद्धिमान ही नहीं वरन तर्कशील व्यक्ति भी थे। उन्होंने अपने विरोधियों से राजनीतिक सुधारवादी और समाजवादी अनुदारवादियों की तरह व्यवहार करने का विरोध किया था। उन्होंने उनको स्पष्ट और सच्चे अर्थों में सावधान करते हुए कहा था, आप अर्धांश में ही उदार नहीं हो सकते। आप राजनीति में उदार और धर्म में अनुदार नहीं रह सकते। आपके तन और मन एक साथ रहने चाहिए। आप अपनी बुद्धिमत्ता को पनपा, अपने मस्तिष्क को समृद्ध, अपने अधिकार और विशेषाधिकारों को विस्तृत और साथ ही अपने मन को संकुचित और अवरुद्ध नहीं कर सकते। आप अपनी जनता से, जो कि विदेशी शासकों से अपने अधिकार और विशेषाधिकार प्राप्त करने के लिए दुर्दमनीय संघर्ष में रत है, अपने ही अंधविश्वास और सामाजिक दोषों में बंधे और जकड़े रहने की आशा नहीं कर सकते। ऐसी आशा करना एक भ्रामक स्वप्न है। ये दिवा दिवा स्वप्नदर्शी अपने सपनों को अतिशीघ्र भूल अतिशीघ्र धूल में मिलता हुआ पाएंगे। अनुभव से ज्ञात हुआ है कि रानाडे के ये शब्द यहाँ तक सत्य हैं कि ये दिव्य संदेश का रूप ले चुके हैं। वे व्यक्ति जो इस बात को स्वीकार नहीं करते, विचार करें। हम आज राजनीति में कहाँ पर हैं और जहाँ पर हम हैं वहाँ पर हम क्यों हैं। कांग्रेस को जन्म लिए पचास वर्ष बीत चुके हैं। इसका नेतृत्व बदल गया है। मैं यह तो नहीं कहूँगा कि वह बुद्धिमानों के हाथ से मूर्खों के हाथ में चला गया है या यथार्थवादियों के हाथ से आदर्शवादियों के हाथ में चला गया है, परंतु यह अवश्य कहना चाहूँगा कि वह उदारवादियों के हाथ से क्रांतिवादियों के हाथ में पहुंच गया है। इस राजनीतिक दौर में दौड़ में पचास वर्ष बाद देश कहाँ पहुंचा है? इस रुकावट का क्या कारण है? उत्तर बहुत सादा है। इस रुकावट का कारण है सांप्रदायिक समझौते का अभाव। पूछे कि राजनीतिक विनिश्चय के लिए सांप्रदायिक समझौता क्यों जरूरी है? बस आपको रानाडे के पक्ष की मूल महत्ता का अनुभव हो जाएगा, क्योंकि इस प्रश्न का उत्तर आप उस दूषित सामाजिक प्रथा में पाएंगे जो नितांत अलोकतंत्रीय है, जो जनता के विरुद्ध और वर्गों के पक्षपात के अधिक के अत्यधिक भार से अत्यंत भारित है, जो अत्यंत वर्ग चैतन्य एवं अत्यंत जातिवादी है। वह राजनीतिक जनतंत्र हास्यास्पद होगा जो इस समाज प्रथा के आधार पर निर्माण किया जाता है। यही कारण है कि उच्च कि उच्च जातीय हिंदुओं के अतिरिक्त कोई भी व्यक्ति बिना गंभीर समायोजन के इस राजनीतिक लोकतंत्र का आधार बनाने के के लिए राजी नहीं है। हाँ, कुछ लोग अपनी संतुष्टि के लिए ये तर्क दे सकते हैं कि यह अवरुद्धता तो ब्रिटिश सरकार ने पैदा की है। लोग उन्हीं विचारों को अधिक महत्व पसंद करते हैं जो उन्हें अच्छे लगे और दूसरों पर उत्तरदायित्व थोपते हैं। यह पलायनवादी मनोविज्ञान है, परंतु इससे यह तथ्य बदल नहीं सकता कि उस सामाजिक प्रथा का ही अवगुण है कि यह उस सामाजिक प्रथा का ही अवगुण है जिसने सांप्रदायिक समस्याओं को पैदा किया और जो राजनीतिक सत्ता प्राप्त करने में सबसे बड़ी बाधक है। रानाडे का उद्देश्य यदि इस सांप्रदायिक समस्या का नवीनीकरण नहीं था तो इस प्राचीन प्रथा का पवित्रीकरण तो अवश्य ही था। उन्होंने हिंदू समाज के सदाचार को उन्नत करने पर बहुत बल दिया। यदि उनकी बात सुनी जाती और उसका अनुसरण किया जाता तो इस प्रथा को अपनी दारुणता और कठोरता से छुटकारा मिल जाता। यदि समाज से सांप्रदायिक समझौते को ओझल न किया जाता तो यह काम बहुत सरल हो जाता, क्योंकि इस दिशा में सीमित प्रयास भी पारस्परिक विश्वास के मार्ग को खोल देता। परंतु राजनीतिक व्यक्तियों को राजनीतिक सत्ता का उन्माद हो गया था, जिसने उन्हें पूर्णतः अंधा कर दिया था। उन्हें किसी भी बात में कोई विशिष्टता दिखाई नहीं पड़ती थी। रानाडे ने अपना बदला ले लिया था। क्या राजनीतिक संरक्षण की देन सामाजिक सुधार की अवहेलना करने का दंड नहीं है? रानाडे ने उस क्षेत्र में जिसमें उन्होंने इतने प्रभावशाली रूप में काम किया था, कितनी सफलता मिली? किसी विशेष अभिप्राय से यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। सफलताओं का मापदंड महानता का द्योतक नहीं है। कार्लाइल के कथानुसार हम इसे भली भांति जानते हैं कि आदर्श पूर्ण रूप से आचरण में नहीं लाए जा सकते। हम इस हम इसे भली भांति जानते हैं कि आदर्श पूर्ण रूप से आचरण में नहीं लाए जा सकते। आदर्श मार्ग में ही अवश्य छूट जाते हैं, किंतु हमें इस बात से संतुष्ट हो जाना चाहिए कि हमने अपनी शक्ति भर उनका अंशतः पालन किया। यदि इस निर्धन संसार में किसी व्यक्ति को, जैसा शीलर महोदय ने कहा है, सत्यता की कमी को कार्यपूर्ति के कड़े पैमाने से नहीं मापना चाहिए। हम ऐसे व्यक्ति को बुद्धिमान मनुष्य नहीं कहेंगे, हम उसे चतुर, असंतुष्ट मूर्ख व्यक्ति ही कहेंगे। फिर भी रानाडे का सफलता का प्रयास नितांत रिक्त नहीं है। उस समय के समाज सुधारकों के <clears throat> सामने जो समस्याएँ थी वे समाज सुधार के उस विवरण में सम्मिलित हैं जिसका उल्लेख राय बहादुर पी आनंद चार्ली ने किया है। वे पाँच है: बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह, विदेश यात्रा विदेशों में ठहरने की हमारे देशवासियों को स्वतंत्रता, स्त्रियों का संपत्ति में अधिकार और स्त्री शिक्षा।
इस कार्यकाल में उन्होंने बहुत अधिक सफलता प्राप्त की। यदि वे अपने पूरे कार्यक्रम में सफल नहीं हो सके तो इसका कारण यह था कि उनके सामने बहुत सी बाधाएं मुंह बांधे मुंह बाएं खड़ी थी, जिसको हमें भुलाना नहीं चाहिए। एक चतुर और छद्म बुद्धिजीवी वर्ग अपनी धार्मिक कट्टरता को बचाने के लिए अपने सम, अपने पूर्ण संकल्प के साथ आगे आया और उसने रानाडे के साथ युद्ध जैसी स्थिति उत्पन्न कर दी। ये दृश्य उतने ही रोमांचकारी थे जितने कि घनघोर युद्ध के दृश्य हुआ करते हैं। वास्तव में यह एक युद्ध ही था। उस समय की परिस्थिति का कोई स्मरण भी नहीं कर सकता, जबकि देश में सामाजिक सुधार के ऊपर यह विरोधाभास झंझना रहा था। सभ्यता के शिष्टाचार के कारण मैं उन अपशब्दों को नहीं दोहराऊंगा जो रानाडे के विरुद्ध बके गए थे। वे निंदनीय वाक्य जो बोले गए थे, वे घृणित हथकंडे जो कट्टर धार्मिक हिंदुओं के द्वारा समाज समाज सुधारकों को दिखाए गए, अत्यंत विभत्स हैं, भयंकर हैं। उन घृणित लेखों को पढ़ना भी संभव नहीं है जो आयु सहमति विधेयक, एज ऑफ कंसेंट बिल के विरोध और धार्मिक कट्टरता के समर्थन में सनातन धर्मी हिंदू नेताओं की ओर से लिखे गए। उस गर्त की गहराई का जिसमें उन तत्कालीन जननेताओं का अधःपतन हो चुका था, इन लेखों से अनुमान होता है। इस विधेयक का उद्देश्य था उस पति को दंडित करना जो अपनी बारह साल से कम आयु की पत्नी के साथ सहवास करता है। क्या कोई मनुष्य जो विक्षिप्त नहीं है, क्या कोई व्यक्ति जो निर्लज नहीं है, इस साधारण कानून का विरोध कर सकता था? किंतु इसका विरोध किया गया और रानाडे को इस विक्षिप्त धार्मिक कट्टरता के घावों को सहन करना पड़ा। यह मानते हुए रानाडे को जो सफलताएं मिली वे अधिक नहीं थी। ऐसा कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो रानाडे की अधिक सफलता पाने की आशा में प्राप्त असफलता की अभिमानवश हंसी उड़ा सकेगा? सामाजिक सुधार का असफल होना स्वाभाविक था। सामाजिक सुधार के प्रति अत्यंत भयंकर घृणा थी। राजनीतिक सत्ता का आंदोलन अत्यंत मोहक था। परिणाम यह हुआ कि सामाजिक सुधार के अनुगामी थोड़े थोड़े करके कम होते गए। कुछ समय बाद सामाजिक सुधार का मंच ही समाप्त हो गया। उस पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अधिकार कर लिया था। राजनीतिकों को समाज सुधारकों पर विजय प्राप्त हुई। मुझे विश्वास है कि कोई भी समझदार व्यक्ति इस इस विजय पर गर्व नहीं करेगा। यह तो वस्तुतः शोक का विषय है। रानाडे भले ही विजय पक्ष में न हो, परंतु वे गलत पक्ष में भी नहीं थे और निश्चय ही वे उन दोषों के पक्ष में भी नहीं थे जिनके समर्थन जिनके समर्थक उनके कुछ विरोधी लोग थे।
रानाडे दूसरों की तुलना में किस प्रकार आते हैं? तुलनाएं सर्वदा हास्यास्पद और अरुचिकर हुआ करती हैं। इसके साथ ही साथ यह भी सत्य है कि तुलनाओं से अधिक ज्ञानदायक और कुछ नहीं है। निसंदेह तुलना करके समय यह भी तुलना करते समय यह भी ध्यान रखना आवश्यक है कि रुचिकर और शिक्षाप्रद तुलना समान व्यक्तियों में ही करनी चाहिए। संयोग से यहाँ तुलना का क्षेत्र भी है। रानाडे समाज सुधारक थे और एक समाज सुधारक के नाते उनकी तुलना दूसरे समाज सुधारकों से होनी चाहिए। विशेष रूप से रानाडे की तुलना Jyotiba Phule के साथ ज्ञानदायक होगी। फूले सन अठारह सौ सत्ताईस में जन्मे और अठारह सौ नब्बे में उनका देहांत हो गया। रानाडे सन उन्नीस सौ बयालीस में जन्म लिया और उन्नीस सौ एक में मृत्यु को प्राप्त हुए। इस प्रकार फूले और रानाडे समकालीन व्यक्ति थे और दोनों अग्रणी समाज सुधारक थे। कुछ लोगों को रानाडे की तुलना दूसरे राजनीतिज्ञों के साथ करने में शायद आपत्ति हो। यह आपत्ति इसी आधार पर हो सकती है कि रानाडे राजनीतिज्ञ नहीं थे। यह कहना कि रानाडे राजनीतिज्ञ नहीं थे, राजनीतिज्ञ शब्द के अर्थ को बहुत ही संकुचित और सीमित करना होगा। एक राजनीतिज्ञ केवल अपनी केवल अपना कार्य ही नहीं करता, वरन वह राजनीति की कार्य प्रणाली और मनोविज्ञान को आच्छादित करने वाला एक विश्वास का भी प्रतिनिधित्व करता है। रानाडे एक राजनीतिक विचारधारा के भी संस्थापक थे और वह विचारधारा कार्य पद्धति और मनोविज्ञान दोनों की दृष्टि से विशिष्ट थी। इस बात को दृष्टि में रखते हुए कहा जा सकता है कि रानाडे एक राजनीतिज्ञ थे और उनकी दूसरे राजनीतिज्ञों के साथ उद्देश्यपूर्ण तुलना की जा सकती है। समाज सुधारकों और राजनीतिज्ञों के साथ रानाडे की तुलना ज्ञानप्रद होगी और इस प्रकार की तुलना के लिए पर्याप्त सामग्री भी मौजूद है। यह प्रश्न सामयिक है और रुचिकर भी है। समय की दृष्टि से रानाडे की विस्तृत तुलना समाज सुधारकों के साथ साथ राजनीतिज्ञों के साथ नहीं की जा सकेगी। यह रुचि का प्रश्न यदि मुझ पर छोड़ दिया जाए तो मैं रानाडे की तुलना फूले से करने को प्राथमिकता दूंगा, क्योंकि मैं सामाजिक सुधार को राजनीतिक सुधार से अधिक मौलिक मानता हूँ। दुर्योगवश मेरी रुचि भिन्न है और मैं यह अनुभव करता हूँ कि श्रोताओं को रोके रखने में मुझे उनकी पसंद और नापसंद का ध्यान रखना मेरी रुचि से अधिक अच्छा होगा। अब समाज सुधार का उत्साह भी ठंडा कर दिया गया है। राजनीति की धुन ने भारतीय जनता को जकड़ लिया है। राजनीति एक पाचक चूर्ण हो गया है। एक चबने एक चब, चब, एक चबने को कोई जितना ही एक चबाने को कोई जितना एक चबने को कोई जितना ही चबाता है वह बहुत ही अप्रिय है, उतना ही उसके लिए लालित होता है। एक चबाने को जो को कोई जितना चबाता है वह उतना ही उसके लिए लालायित होता है। जिस कठिन कार्य को मैं ले रहा हूँ वह बहुत ही अप्रिय है। यदि मैं इसके लिए साहस करता हूँ तो यह मेरा कर्तव्य है कि इसकी पूर्ण व्याख्या करूँ और जनता की इच्छा है कि रानाडे के राजनीतिक दर्शन और वर्तमान राजनीतिज्ञों में उनके स्थान का मूल्यांकन करूँ। वर्तमान समय के कौन राजनीतिज्ञ हैं जिनके साथ रानाडे की तुलना की जाए? रानाडे अपने समय के महान राजनीतिज्ञ थे, इसलिए उनकी तुलना वर्तमान काल के महानतम राजनीतिज्ञों से ही की जानी चाहिए। भारत के राजनीतिक गमन गगन में हमारे सामने दो तारे चमकते हैं। वे इतने बड़े हैं कि यदि उनका नाम भी न लिया जाए तो भी लोग उन्हें आसानी से पहचान सकते हैं। वे है गांधी और जिन्ना। ये इतिहास के पन्नों पर किस प्रकार के चिन्ह छोड़ गए छोड़ जाएंगे, यह तो भविष्य ही बतलाएगा। हमारे लिए इतना पर्याप्त है कि इनके नाम समाचार पत्रों के शीर्षकों में मोटे मोटे अक्षरों में आते हैं। भारतीय राजनीति की बागडोर इनके हाथ में है। एक हिंदू का नेतृत्व करते हैं तो दूसरे मुसलमानों का। ये इस समय के देवता और नायक हैं। मैं इनकी तुलना रानाडे से करना चाहूँगा। इनकी तुलना रानाडे से कैसे हो सकती है? इनके स्वभाव और इनकी कार्यशैली, जिसके कारण ये हमारे सुपरिचित हुए, के संबंध में पहले कुछ आवश्यक ज्ञान प्राप्त कर लिया जाए। इनका जो महत्व है उसके संबंध में मैं अपने ही संस्कारों को बता सकता हूँ। पहली बात जो मेरी दृष्टि में आई वह यह है कि ऐसे दो व्यक्तियों का मिलना कठिन होगा जो अपने अपने विशाल अहम भाव को तुष्ट करने के लिए एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हों, जिनके लिए व्यक्ति व्यक्तित्व व्यक्तित्व प्रभुत्व ही सब कुछ हो और देश का हित केवल मेज का ही खेल हो। इन्होंने भारतीय राजनीति को अपने अपने व्यक्तिगत जागीरी झगड़ने का क्षेत्र बना लिया है। इनको उन परिणामों की परवाह नहीं है जब तक वे इनके सामने न आ जाएं। जब कोई भीषण परिणाम इनके सामने आता है तो ये उसके कारण को भुला देते हैं या या स्मरण भी हो तो अपनी आत्मतुष्टि के कारण उस पर ध्यान नहीं देते, जिससे इन्हें कोई पश्चाताप नहीं होता। ये एकमेवाद्वितीयम के गौरवशाली शिखर पर खड़ा होना पसंद करते हैं। ये अपने बराबर वालों से अलग रहने के लिए अपने चारों ओर दीवारें खड़ी कर लेते हैं। ये अपने से घटिया लोगों के सामने विराजमान होना पसंद करते हैं। ये अपनी आलोचना से बहुत घबराते हैं, उससे इन्हें अप्रसन्नता और असंतुष्टि होती है, परंतु चट्टू चाटुकारों द्वारा की गई चापलूसी और प्रशंसा से बहुत प्रसन्न प्रसन्न होते हैं। दोनों ने अपनी मंच कला बहुत उन्नत बना ली है और उसका प्रयोग इस प्रकार करते हैं कि ये जहाँ कहीं भी जाते हैं लोग दृष्टि को अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं। इनमें से प्रत्येक अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मानता है। यदि सर्वश्रेष्ठता ही इनकी चाह होती तो भी कोई अधिक आश्चर्य की बात नहीं थी। इस सर्वश्रेष्ठता के साथ प्रत्येक कभी भूल न करने का भी दावा करता है। पावन नवम नवें पोप, जिनके पावन काल में पोप भूल नहीं करते, यह प्रश्न बहुत प्रबल रूप से विचारित था। पोप ने कहा था, अपने पोप होने से पूर्व मैं पोप के भूल न करने में विश्वास करता था, किंतु अब मैं इसका कुछ और अनुभव करता हूँ। यही अव्यवहारिक स्वरूप इन दोनों नेताओं का है, जिन्हें ईश्वर ने, मैं कह सकता हूँ, अपने स्वच्छंद काल में हमारा नेतृत्व करने के लिए नियत किया है। इनकी इस सर्वश्रेष्ठता और भूल न करने की भावना को समाचार पत्रों ने और पुष्ट किया है। विवश होकर वह बात कहनी पड़ती है जिसे गार्डिनर ने नॉर्थक्लिफ की पत्र, पत्रकारिता के संबंध में कहा था। ठीक वही भाषा वर्तमान भारतीय पत्रकारिता के लिए उपयुक्त सिद्ध होगी, सिद्ध होती है। भारत में एक समय था जब पत्रकारिता एक पेशा माना जाता था। अब यह एक बड़ा व्यापार बन गया है। अब तो इसका साबुन बनाने के अतिरिक्त कोई सदाचारिक कार्य ही नहीं रह गया है। यह अपने आप को जनता का हितैषी, उत्तरदायी परामर्शदाता नहीं मानती। किसी विशेष प्रयोजन को ध्यान में न रखकर समाचार देना, लोक नीति संबंधी ऐसा दृष्टिकोण प्रस्तुत करना जो संपूर्ण समाज के हित में हो, निर्भय होकर बड़े से बड़े व्यक्ति के दोषों का सही और पवित्र करने वाली वाणी में पेश करना, अब भारतीय पत्रकारिता को अपना प्रथम और सर्वोपरि कर्तव्य नहीं माना जाता। किसी हीरो अर्थात नायक को स्वीकार करने, उसकी पूजा कराना इसका प्रधान कर्तव्य हो गया है। समाचार समाचारों की जगह सनसनी, सहेतुक सम्मति की जगह अहेतुक उन्माद, समझदार व्यक्तियों की जगह अनुत्तरदायी व्यक्तियों की भावना को भड़काना आज की पत्रकारिता है। लॉर्ड सल्सबरी ने नॉर्थ क्लिफ की पत्रकारिता के लिए कहा था कि वह दफ्तरी बाबुओं द्वारा दफ्तरी बाबुओं के लिए थी। भारतीय पत्रकारिता भी इसी प्रकार की होते हुए उसमें कुछ और भी सम्मिलित है। यहाँ तो ढोल पिट्ठुओं के द्वारा अपने नायकों की प्रशंसा करने के लिए लिखा जाता है। देश का हित इस प्रकार नायक पूजा को प्रचारार्थ कहीं भी कभी बलिदान नहीं किया गया। नायक पूजा के प्रचारार्थ कहीं कहीं भी कभी भी बलिदान नहीं किया गया। किसी समय भी भारत में नायक पूजा इतनी अंधी नहीं हुई जितनी कि आज है। इसके साथ ही मुझे यह कहते हुए प्रसन्नता होती है कि इसके कुछ सम्मानित अपवाद भी हैं, किंतु वे बहुत ही थोड़े हैं और उनकी आवाज़ कभी सुनी नहीं जाती। समाचार पत्रों की प्रशंसा से सुरक्षित इन महापुरुषों ने जिस प्रमुख भाव को प्रदर्शित किया है, वह तो सीमातीत हो गया है। अपने प्रभुत्व से इन्होंने अपने अनुयायियों को तो पथभ्रष्ट किया ही है, भारतीय राजनीति को भी पथभ्रष्ट किया है। अपने प्रभुत्व से इन्होंने अपने आधे अनुयायियों को मूर्ख बनाया है और शेष को दंभी। अपनी प्रभुत्ता को जमाने के लिए इन्होंने बड़े उद्योगपतियों और पूंजीपतियों से सहायता प्राप्त की है। यह प्रथम अवसर है कि धन एक सुसंगठित शक्ति के रूप में अपना क्षेत्र बन रहा, बना रहा है। प्रेसिडेंसी रूजवेल्ट ने जो प्रश्न अमेरिकी जनता के सम्मुख उठाया था, वह यदि हमारे यहाँ अभी नहीं उठाया तो उठने वाला जरूर है। कौन शासन करेगा, धन या मनुष्य? किसका नेतृत्व होगा, धन का या बुद्धिमत्ता का? सार्वजनिक पदों पर कौन आरूढ़ होगा, सुशिक्षित और स्वतंत्र देशभक्त लोग या संगठित पूंजीपतियों के दास? आजकल की भारतीय राजनीति, विशेषतः हिंदू राजनीति, तो सुव्यवहारिक होने के बजाय इतनी अधिक व्यापारिक हो चुकी है कि उसका दूसरा नाम भ्रष्टाचारिता हो गया है। बहुत से सज्जन इस गंदे नाले में उतरने से इनकार करते हैं। भारतीय राजनीति एक प्रकार का असहनीय, अरुचिकर, अस्वास्थ्यकर मलवाहक नाला हो गई है। राजनीतिक बनना तो गंदे नाले में काम करने के समान हो गया है। इन दोनों महापुरुषों के हाथ में आकर राजनीति अपव्यय की स्पर्धा बनकर रह गई है। यदि मिस्टर गांधी को महात्मा कहकर पुकारा जाए तो मिस्टर जिन्ना को अवश्य कायदे आजम पुकारा जाए। यदि मिस्टर गांधी को यदि मिस्टर गांधी की कांग्रेस है तो जिन्ना की मुस्लिम लीग अवश्य होनी चाहिए। यदि कांग्रेस की कार्यकारिणी और अखिल भारतीय कांग्रेस होनी चाहिए, कांग्रेस के अधिवेशन के साथ साथ लीग का अधिवेशन अवश्य होना चाहिए। यदि कांग्रेस कोई वक्तव्य प्रकाशित करती है तो लीग का भी वक्तव्य प्रकाशित होना चाहिए। यदि कांग्रेस के एक प्रस्ताव में सत्रह हजार शब्द है तो मुस्लिम लीग के प्रस्ताव में इसमें इससे एक हजार शब्द अधिक शब्द अवश्य होने चाहिए। यदि कांग्रेस का अध्यक्ष पत्रकार सम्मेलन करे तो मुस्लिम लीग के अध्यक्ष का भी पत्रकार सम्मेलन अवश्य होना चाहिए। यदि कांग्रेस संयुक्त राष्ट्र संघ को अपील भेजे तो मुस्लिम लीग को भी कभी पीछे नहीं रहना चाहिए। यह सब कब समाप्त हो, जबकि आपस में समझौता हो जाए, इसकी निकट भविष्य में संभावना नहीं दिखती। कुछ उपहासास्पद परिस्थितियों के अतिरिक्त वे कभी नहीं मिलेंगे। जिन्ना की हठ है कि गांधी अपने आप को हिंदू स्वीकार करे। गांधी का आग्रह है कि जिन्ना यह स्वीकार करे कि वह मुसलमान नेताओं में से एक है। राजनीतिज्ञता का इतना भयंकर दिवालियापन कभी नहीं प्रकट हुआ, जितना भारत के दो नेताओं में आज भी दिखाई पड़ता है। वे लंबे और कभी समाप्त न होने वाले भाषण करते चले जा रहे हैं, उन वकीलों की तरह जिनका पेशा होता है प्रत्येक बात का विवाद करना, प्रत्येक बात पर विवाद करना, किसी बात को न मानना और घंटों बोलते चले जाना। इनमें से किसी एक को भी आप इस अवरुद्धता को समाप्त करने के संबंध में कोई सुझाव दीजिए और आपको कभी समाप्त न होने वाला उत्तर मिलेगा। नहीं, इनमें से कोई भी किसी अविनाशी समस्या के समाधान पर विचार नहीं करेंगे। इनके बीच में फंसकर भारतीय राजनीति बैंक शब्दावली के अनुसार निश्चलित हो गई है और किसी भी राजनीतिक कार्य का होना संभव नहीं है। रानाडे की तुलना का प्रश्न इन दोनों के साथ किस प्रकार उठता है, इस संबंध में आपको बतलाने के लिए मेरे कोई व्यक्तिगत विचार नहीं है, परंतु जो कुछ अन्य व्यक्तियों ने उनके संबंध में कहा है उसका अध्ययन करने के बाद मैं आपसे कह सकता हूँ कि रानाडे किस प्रकार के व्यक्ति थे। उनके भीतर अहमन्य भाव का शैल मात्र भी नहीं था। अपनी विद्वत्ता के अभ्यर्जन के आधार पर वे जितना भी गर्व करते उचित था। नहीं, उनकी गर्वोक्ति भी सराहनीय होती, किंतु वे तो अत्यंत विनम्र व्यक्ति थे। गंभीर युवक वर्ग उनकी विद्वता और संलाप प्रियता से मोहित होता था। बहुत से लोग उनके गंभीर प्रभाव का अनुभव करते हुए उनकी सज्जनता से प्रभावित होकर सुधरे और अपने पूज्य गुरु के प्रति अगाध श्रद्धा प्रदर्शित करते हुए उन्होंने अपने संपूर्ण जीवन को बदल दिया। वे मूर्खों द्वारा अपनी प्रशंसा सुनकर संतुष्ट नहीं होते थे और अपने समक्ष समकक्ष व्यक्तियों के साथ रहने में घबराते नहीं थे तथा उनमें होने वाले विचार विनिमय से भी नहीं डरते थे। उन्होंने कभी अपने अंतःकरण की आवाज़ पर रहस्य में भरोसा करने का दावा नहीं किया। वे विवेकशील थे और अपने दृष्टिकोण को हेत्वानुभव की कसौटी पर परीक्षण करने के लिए तैयार रहते थे। उनकी महानता स्वाभाविक थी। उसके लिए उन्हें न मंच की आवश्यकता पड़ी, न अवधारित उत्केंद्रता की तकनीक की और न पैसों के बल पर चलने वाले समाचार पत्रों की सहायता की। जैसा मैंने कहा था कि रानाडे प्रधानतः समाज सुधारक थे। वह राजनीति में दुकानदारी करने वालों की तरह के राजनीतिज्ञ नहीं थे, परंतु उन्होंने भारत की राजनीतिक प्रणाली में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। वे कुछ ऐसे राजनीतिज्ञों के गुरु रहे थे जिन्होंने आदर्श सफलता प्राप्त की थी और जिन्होंने अपनी विलक्षणता से अपने आलोचकों को स्तंभित कर दिया था। कुछ राजनीतिज्ञों के वे मार्गदर्शक रहे, परंतु सबके लिए वे दार्शनिक रहे। रानाडे का राजनीतिक दर्शन क्या था? यह तीन प्रस्थापनाओं में विभक्त किया जा सकता है। जो वस्तु नितांत काल्पनिक है उसे हम कभी अपना आदर्श सिद्धांत न बनाएं। आदर्श सिद्धांत इस प्रकार का होना चाहिए कि वह क्रियात्मक भी हो सके। राजनीति में लोगों की भावना और स्वभाव विद्वता और विचारधारा से अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। यह महत्व संविधान के निर्माण में तो विशेष स्थान रखता है। एक संविधान ऐसा होना चाहिए जैसे पहनने के वस्त्र, दोनों फिट हों और दोनों मनभावन। राजनीतिक समझौते में यह नियम आवश्यक है कि क्या संभव है। इसका अभिप्राय नहीं कि जो कुछ हमें दिया जा रहा है उसी से हम संतुष्ट हो जाएं। नहीं, इसका अभिप्राय यह है कि जो कुछ दिया जा रहा है उसको अस्वीकार न करें, जबकि हम जानते हैं कि हम हम में अपने विरोधी को उससे अधिक देने को बाध्य करने की शक्ति है। रानाडे के राजनीतिक दर्शन के यही तीन मुख्य सिद्धांत हैं। इनको उनके लेखन और भाषणों से भाषणों के उचित उदाहरणों द्वारा सिद्ध करना बहुत सरल होगा, किंतु इसके लिए समय नहीं है, न इसकी आवश्यकता है, क्योंकि रानाडे के भाषण और लेखन से पाठकों को वे भली भांति ज्ञात होंगे। इन तीन प्रस्थापनाओं के विषय में रानाडे को से कौन झगड़ा कर सकता है? यदि कोई है तो किसके विषय में झगड़ा कर सकता है? प्रथम प्रस्थापना पर एक कल्पनाशील झगड़ा करेगा, हमें उसकी चिंता नहीं करनी चाहिए। दूसरी प्रस्थापना इतनी सुस्पष्ट है कि उसकी अवहेलना तो खतरा मोल लेकर ही कर सकते हैं। तीसरी प्रस्थापना ऐसी है कि उसके संबंध में मत विभेद होना संभव है। निसंदेह यही प्रस्थापना है जिसने उदारवादियों को कांग्रेस से विभाजित किया। मैं उदारवादी नहीं हूँ, परंतु मैं निसंदिग्ध हूँ जो दृष्टिकोण रानाडे ने अप, रानाडे ने अपना रानडे ने अपनाया था वह सही है। सिद्धांतों के आधार पर समझौता नहीं हो सकता और होना भी नहीं चाहिए, परंतु एक बार यदि किसी सिद्धांत को स्वीकार कर लिया जाए तो उसकी प्राप्ति खंडों में होने पर कोई आपत्ति नहीं हो सकती। राजनीति में क्रम विन्यास अवश्यंभावी होता है और जब यह सिद्धांत अपना लिया जाता है तो हानिकारक होता है और वास्तव में यह कुछ परिस्थितियों में तो बहुत ही लाभप्रद होता है। इस तीसरी प्रस्थापना के संबंध में रानडे और तिलक के समय तिलक के मध्य वास्तव में कोई मतभेद नहीं था, सिवाय इसके कि तिलक अपने समा सामोदन का उपयोग करके अधिक से अधिक प्राप्त करने के पक्ष में थे। रानडे सामोदन को वक्र दृष्टि से देखते थे।
बस यही भेद था। शेष सब बातों में वे सहमत थे। रानाडे के राजनीतिक दर्शन में सामोदन का अभाव होने के कारण हमें उसके महत्व की उपेक्षा करने की आवश्यकता नहीं। हम जानते हैं कि हमें क्या सम्मोदन प्रा, प्राप्य है। हमने उस हमने सभी पुराने और नए सम्मोदनों को आजमाया है। क्या प्रभाव पड़ा है, मैं बिन कहे नहीं रह सकता। रानाडे का जन्मोत्सव मनाते हुए हम इस बात को न भूल जाएँ कि उनके आलोचक और प्रतिद्वंदियों द्वारा हम इस रानाडे का जन्मोत्सव मनाते हुए हम इस बात को न भूल जाएँ जो उनके आलोचक और प्रतिद्वंदियों द्वारा कही जाती है। एक आलोचक पूछ सकता है कि रानाडे का जयंती समारोह करने का क्या तुक है? नायक पूजा के दिन लद गए, यही उनकी आलोचना का आधार होगा। एक प्रतिद्वंदी कह सकता है कि जब मैं गांधी और जिन्ना के विषय में बात करते हुए मूर्ति पूजा का विरोधी हूँ तो फिर रानाडे के लिए मूर्ति पूजक क्यों बनूं? ये बड़े विशिष्ट प्रश्न हैं। यह सच है कि नायक पूजा समाप्त हो रही है, इस विषय में कोई संदेह नहीं है। यह कार्लाइल के काल में भी समाप्त हो रही थी, जिन्होंने अपने युग के संबंध में क्रोधावेशित होकर प्रतिवाद करते हुए कहा था, यह एक युग है जो महापुरुषों के अस्तित्व को स्वीकार नहीं, अस्वीकार करता है। यह महापुरुषों के प्रादुर्भाव का प्रतिवाद करता है। हमारे आलोचकों को एक महापुरुष के दर्शन कराओ, उन्होंने कहा, वे उसकी जीवन घटनाओं की परख करना प्रारंभ कर देते हैं, उसकी पूजा नहीं करते वरन उसकी नाप तोल आरंभ कर देते हैं। परंतु निश्चय ही भारत में वीर पूजा समाप्त हुई नहीं, समाप्त नहीं हुई है। भारत अब भी मूर्ति पूजा की श्रेष्ठ भूमि बना हुआ है। धर्म में भी मूर्ति पूजा है, राजनीति में भी मूर्ति पूजा है। नायक और उपदेव पूजा यदि दुर्भाग्य नहीं तो भारत का राजनीति में कटु सत्य है। मैं मानता हूँ कि उपदेव पूजा भक्त के लिए भ्रष्टाचारी और देश के लिए भयानक है। मैं उस सीमा तक आलोचना का स्वागत करता हूँ जहाँ तक कि यह सावधान करती है कि तुम अपने महापुरुषों की पूजा करने से पहले समझ लो कि क्या वह महापुरुष हैं भी। दुर्योग से यह काम सरल नहीं है, क्योंकि आजकल समाचार पत्रों को अधिकृत करके महापुरुषों का निर्माण करना आसान हो गया है। कार्लाइल महोदय ने एक प्रसन्नतादायक वाक्यांश कहा है कि ऐतिहासिक महापुरुष बैंक के नोट हैं। बैंक के नोटों की भांति वह भी सोने का प्रतिनिधित्व करते हैं। मैं यह स्वीकार करता हूँ कि हमें महापुरुषों की पूजा करने में बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि इस देश में हम संभवतः उस दशा में आ गए हैं जब हमें उन सूचनाओं के साथ जिन पर लिखा जाता है, जेब कतरों से सावधान रहो, यह सूचना पट की पट भी लटकाने पड़े कि महापुरुषों से सावधान। कार्लाइल जी ने भी, जिन्होंने महापुरुषों की पूजा का समर्थन किया है, अपने पाठकों को सावधान करते हुए लिखा है, समूह के समूह मनुष्यों ने इतिहास में महापुरुषों का रूप धारण कर लिया है जो झूठे और स्वार्थी थे। कार्लाइल गहरा खेद व्यक्त करते करते हैं कि संसार के महापुरुषों ने श्रद्धा रूपी परिश्रम से अपनी जेबों को भर लिया है, परंतु संसार का कुछ काम संसार का कुछ काम नहीं किया। महापुरुष तो चले गए, अब धूर्तों की बनाई है। रानाडे स्वयं पर देवत्व लाद कर कभी श्रद्धा प्राप्त नहीं की, जैसा कि भारत के ये महापुरुष आज ग्रहण करने के लिए लालायित हैं। वह कैसे प्राप्त कर पाते? वह कोई सिनाई की गर्मा गर्म खबर लेकर तो नहीं आए थे। उन्होंने चमत्कारिक कार्य नहीं किए और वंचित एवं दुखित लोगों से किसी वस्तु को शीघ्र प्राप्त करने का वायदा भी कभी नहीं किया। जिस प्रकार प्रभुत्वशाली और चमक दमक वाले लोगों के नाम प्रकट होते हैं, उस प्रकार रानाडे का नाम कभी पूर्ण रूपेण स्पष्ट रूप से सामने नहीं आया। वह विशिष्ट बुद्धि वाले व्यक्ति नहीं थे और उनमें अलौकिक गुण नहीं थे। यदि रा, यदि रानाडे ने प्रभुत्व संपन्नता और दिव्य आभा को प्रदर्शित नहीं किया तो वे हमारी विपत्ति के कारा भी नहीं बने। यदि भारत की सेवा करने के लिए अलौकिक गुण भी नहीं थे तो भारत उनके दुरुपयोग से बच गया। यदि वे विलक्षण बुद्धि नहीं थे तो उन्होंने अपनी विद्वता को अति दुर, दुर, दुरूहता का तमाशा भी नहीं बनाया और न अपने मस्तिष्क का वह स्वभाव बनाया जो मूलतः बेईमान है, जिसने विश्वासघात के चिन्ह प्रकट किए हैं और जिसने समझौते को प्राप्त करना कठिन बना दिया है। रानाडे के चरित्र में बाहुल्य और अपव्यय जैसा कुछ भी नहीं है। उन्होंने कभी अतिवादी बनकर सस्ता का सस्ता नाम नहीं कमाया। उन्होंने जनता की देशभक्ति की भावना का शोषण और उसके साथ खिलवाड़ करते हुए उनको उसको भटकाया नहीं। उन्होंने उन कार्य प्रथाओं को भी स्वीकार नहीं किया जो निर्मम पहाड़ खोदकर चुईया निकालने वाली है तथा जो न तो पूर्ण सही है और न अर्धांश में ठीक है, किंतु जो उन लोगों की गर्दन मरोड़ देती है जो तत्पर निष्ठावान देश सेवक हैं और उन्होंने अगले प्रयासों के अयोग्य बनाती है। संक्षेप में रानाडे उस बुद्धिमान कप्तान के समान थे जो यह जानता है कि उसका कर्तव्य उसके उसका कर्तव्य है कि वह महासागर में अपने जलायान के साथ चालाकी और हस्तकौशल केवल अपने प्रभाव और प्रदर्शन के लिए न दिखाए, वरन सुरक्षा के साथ जलयान निर्दिष्ट बंदरगाह तक पहुंचाए। संक्षेप में यह कि रानाडे जाली नोट नहीं थे। उनकी पूजा करते हुए हम किसी ऐसे व्यक्ति के सामने नहीं झुकते जो झूठा है।
दूसरी बात, रानाडे का यह जयंती समारोह करना किसी प्रकार नायक पूजन का कार्य नहीं है। अपनी असंदिग्ध श्रद्धा को व्यक्त करने के अर्थ में नायक पूजा अलग वस्तु है। अपने नायक के आदेशों को बिना सोचे समझे पालन करना एक विभिन्न प्रकार की नायक पूजा है। पहली पूजा में कोई दोष नहीं है, जबकि दूसरी निसंदेह एक विनाशक पूजा है। पहली पूजा केवल व्यक्ति का सम्मान है, दूसरी प्रत्येक प्रत्येक श्रेष्ठ बात के लिए जिसको उसने अंगीभूत कर लिया है। दूसरी एक खलनायक की अपने स्वामी के प्रति प्रभु भक्ति है। पहली सम्मान के अनुरूप है, परंतु दूसरी हीनता की निशानी है। पहली में व्यक्ति की सोचने की शक्ति और कार्य करने की स्वतंत्रता का अपहरण नहीं होता, दूसरी व्यक्ति को एकदम मूर्ख बना देती है। पहली राज्य के लिए आपत्ति नहीं लाती, दूसरी उसके लिए भय पैदा करने का निश्चित स्रोत है। संक्षेप में रानाडे की जयंती उत्सव मनाते हुए हम अपने ऐसे स्वामी की पूजा नहीं कर रहे हैं जो किसी के द्वारा निर्वाचित नहीं है, किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं है, किसी के द्वारा हटाने योग्य नहीं है, वरन ऐसे नेता के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं जिन्होंने जनता का नेतृत्व किया है, उसको हाँका नहीं, जिसने उनके स्वभावजन्य निर्णय को कार्यान्वित किया और अपनी इच्छा को चालाकी या प्रचंडता से उनके ऊपर लादने का प्रयास नहीं किया। तीसरी बात, जो सभा यहाँ एकत्रित हुई है वह नायक पूजा के लिए नहीं हुई है। यह एक अवसर है जो रानाडे के राजनीतिक दर्शन का स्मरण करने के लिए है। मेरे विचार से यह अब अनिवार्य हो गया है कि समय समय पर हम इसका स्मरण करते रहें, क्योंकि उन्हीं का राजनीतिक दर्शन है जो स्वस्थ और सुरक्षित है। यदि यह धीमा है तो सुनिश्चित है, यदि यह चमकने वाला नहीं है तो भी सोने से कम नहीं है। क्या इसमें किसी को भी कोई शंका है? यदि किसी को कोई शंका है तो वे बिस्मार्क, बेलफोर और मार्ले महोदय के कथनों पर गंभीरतापूर्वक विचार करें। एक महान जर्मन राजनीतिज्ञ ने कहा था, राजनीति संभव विषयों का खेल है। बाल्टर बैघाट की प्रसिद्ध इंग्लिश संविधान की पुस्तक के परिचय में बेलफोर महोदय लिखते हैं, यदि हम उस दीर्घकालीन प्रक्रिया का आधार ज्ञात करना चाहें जिसने धीरे धीरे मध्यकालीन राजतंत्र को वर्तमान लोकतंत्र में परिवर्तित कर दिया, उस प्रक्रिया का जिसने जिसके द्वारा इतना सारा परिवर्तन हो गया है और इतना थोड़ा विनाश हुआ, तो हम प्रकृति, स्वभाव और चरित्र अवश्य अध्ययन करें, न कि बुद्धिमत्ता और सिद्धांत का। यह सत्य है कि वे व्यक्ति जो एक अपरिचित देश में सभी ब्रिटिश संस्थानों को स्वीकार करने की सुसंस्तुति करते हैं, लाभ के साथ अवश्य स्मरण करें। इस प्रकार का परीक्षण कठिनाई से ही भयमुक्त हो सकता है। संविधान आसानी से प्रतिलिपि किए जाते हैं, प्रकृतियां नहीं। और यदि ऐसा हो जाए कि ऋण लिया संविधान और स्थानीय प्रकृति व्यवहार में असफल होते हैं तो यह अनुपयुक्तता भयंकर परिणामों को प्राप्त होगी कि अन्य गुण लोगों में हों। यदि हम उनमें ये गुण नहीं यदि उनमें ये गुण नहीं हैं जो इस दृष्टिकोण से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। उदाहरणार्थ, यदि उनमें अनुरागों को क्रमानुगत बनाने और अनुसरण करने की क्षमता नहीं है, यदि उनमें स्वतंत्रता की और स्वाभाविक रुझान तथा विधि के लिए स्वाभाविक श्रद्धा नहीं है, यदि उनमें विनोद की कमी है और धोखाधड़ी को सहन करते हैं, यदि वे नहीं जानते कि किस प्रकार और कब समझौता करना है, यदि उनमें उन अतिवादी निष्कर्षों के प्रति जो तर्क के अभाव में दुर्वर्णित किए जाते हैं, संदेह नहीं है, यदि भ्रष्टाचार उनमें विरक्ति नहीं लाता और यदि उनमें विभाजन या तो अत्यधिक है या दो गहनताएं हैं, तो वहां ब्रिटिश संविधान की सफल क्रियात्मकता जटिल हो सकती है या फिर असंभव। यह बात निस्संदेह वहां काम वहां कम से कम संभव होगी जहां संसदीय प्रवर्तन की कला और पार्टी प्रबंध की दक्षता अपनी उच्चतम संपूर्णता पर लाद दी लाद गई पर लादी गई हो। पार्ले महोदय ने एक जगह व्यक्त किया है, तार्किक पूर्ण व्यवस्था के लिए जल्दबाजी करना उस समय रचना की सामग्री के प्रति अपनी अनभिज्ञता को प्रकट करना है, जिसके साथ राजनीतिज्ञों को बताना। विचारों या संस्थानों में आंशिक परिवर्तनशीलता की अवहेलना करना मूर्खता है। इस प्रकार के परिवर्तन में शीघ्रता शीघ्रता लाने के लिए उस समय भी इच्छा करना जबकि यह संभव हो, उजड़ता है। यह फ्रांसीसी कहावत कि छोटे छोटे सुधार महान सुधारों के शत्रु होते हैं, उसी अर्थ में कही जाती है जिसमें यह कहावत सामान्य सामान्य रूप से कही जाती है कि यह सामाजिक विनाश का फार्मूला है। ये वे सिद्धांत हैं जिन पर राजनीतिक सफलता निर्भर करती है। क्या ये उनसे भिन्न हैं जिनको रानाडे ने व्यक्त किया? रानाडे की महानता को यही बात प्रकट करती है कि उन्होंने बिस्मार्क, बेल्फर और मोर्ले से वर्षों पूर्व इन सिद्धांतों को व्याख्यायित व्याख्यायित किया है किया था। वह पीढ़ी जिसकी रानाडे ने सेवा की, पर्याप्त बुद्धिमान थी और उन्होंने रानाडे को अपना राजनीतिक पथ प्रदर्शक, मित्र और दार्शनिक स्वीकार किया। उनकी महानता इस इसी बात में है कि वे केवल वर्तमान के ही नहीं, भावी संतति के भी पथ प्रदर्शक, मित्र और दार्शनिक बन सकते हैं। रानाडे के विरुद्ध एक आरोप है जो प्रायः उन पर थोपा जाता है और जिसके विषय में मैं समझता हूँ अवश्य कुछ कहना चाहिए। रानाडे के लिए कहा जाता है।
कि वह इस बात में विश्वास करते थे कि ब्रिटिश द्वारा भारत की विजय द्वेच्छा थी। भारत का सर्वोत्तम हित इसी में था कि वह ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत रहे और इसी में उसके सौभाग्य की पूर्णता है। संक्षेप में यह कि रानाडे पर भारत की स्वतंत्रता के विरोधी होने का दोष मढ़ा जाता जाता है। यह आरोप उनके निम्नलिखित कथनों के कारण लगाया जाता है। यह बात सरलता से नहीं मानी जा सकती है कि ईश्वरीय विधान के अनुसार भारत जैसे देश की विशाल जनता विदेशी शासन की दारुणता और प्रभाव प्रभाव अंतर्गत रहे, जब तक उसे उसने इस दारुणता और प्रभाव को भारतवासियों की उन दिशाओं में जिन दिशाओं में वे पाश्चात्य लोगों की अपेक्षा पिछड़े हुए थे, उनकी शक्ति और आचरण ने उन्नयन किए जाने वाले चिरस्थायी कर्तव्यों का निर्धारण न किया हो। एक बात का हमें पूरा विश्वास है कि पाँच सौ वर्ष तक रहने वाला मुस्लिम साम्राज्य समाप्त हुआ और पुराने स्थानीय वंशों ने पंजाब और संपूर्ण मध्य भारत और दक्षिण भारत में पहले से, जबकि वे सरलता से मुसलमान विजेताओं द्वारा पराभूत कर दिए गए थे, कहीं अधिक दृढ़ स्वाभाविक सरकार बनाने के लिए परिस्थितियाँ बना दी। दोनों हिंदू और मुसलमानों में विधि प्रेम और विनियमित अधिकार संबंधी सद्गुणों की कमी थी। दोनों की आवश्यकता थी स्थानीय निकायों के स्वतंत्र प्रेम की, नागरिक जीवन के लिए अनिवार्य सद्गुणों की और यांत्रिक दक्षता के प्रेम की, विज्ञान और अनुसंधान के प्रेम की, कठिनाइयों को पारभूत करने के निश्चय की। न तो प्राचीन हिंदुओं की न पुरानी सभ्यता इस स्थिति में थी कि भारत की वंशावलियों को इस दिशा में प्रशिक्षित करके पश्चिम पश्चिमी यूरोप के अनुरूप इन सद्गुणों को प्राप्त कर सके और इसलिए शिक्षा के कार्य को पुनर्निर्माण पुनर्नवीन किया गया और अब वह एक शताब्दी और उससे भी अधिक समय से हमारे देश में ब्रिटिश संधि के अंतर्गत परिणामों सहित प्रचलित है, जिनके साक्षी हम स्वयं हैं। यह प्रकट करने के लिए कि यह आरोप यदि भ्रांत पाठन पर नहीं तो अन्य भ्रामक धारणाओं पर आधारित है। इन वक्तव्यों पर एक सरसरी दृष्टि डालना ही पर्याप्त होगा। ये वक्तव्य स्पष्ट एवं सरल है और इनके विषय में अनुमानतः भी यह नहीं कहा जा सकता कि इनका यह निष्कर्ष है कि रानाडे भारतीय स्वतंत्रता के विरोधी थे। इस अभिप्राय से यह आरोप असत्य और निराधार है। रानाडे के ये वक्तव्य उनके स्व-सम्मान पर जरा भी प्रतिच्छाया न डालते हुए उनकी बुद्धिमत्ता और उनकी विलक्षणता को प्रमाणित करते हैं। इन वक्तव्यों के द्वारा रानाडे क्या संदेश संप्रेषित करना चाहते थे। जैसा कि मैंने उनको समझा है, मेरे विचार से रानाडे दो बातें कहना चाहते थे। पहली बात जो वे कहना चाहते थे वह थी यह थी कि ब्रिटेन द्वारा भारत विजय ने भारत को समय और अवसर आवश्यक आश्रय स्थान प्रदान किया। आवश्यक भविष्यत भाग्य की भावना लाए लाए बिना ब्रिटिश साम्राज्य से बाहर जाना स्वतंत्रता के नाम पर अस्त व्यस्तता और विभंजन को आमंत्रित करना है। ये सत्य कितने अधिक महत्वपूर्ण है। प्रगति की कामना करने वाले देशों में अवश्यंभावी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक संघर्षों को दूर करने के लिए सरल कार्य पद्धति को प्रश्रय देने में आश्रय स्थल का जो महत्व होता है, उसको बहुत से लोग अनुभव नहीं कर पाते। दिवंगत उपाचार्य मैटलैंड से पूछा गया कि ब्रिटेन में संसदीय संस्थान क्यों फलते फूलते रहे जबकि वे सारे यूरोप में अपनी जड़ जमाने में असफल रहे। उन्होंने कहा कि यह विभेद इंग्लिश चैनल के कारण है। इस उत्तर के द्वारा वे जो कुछ कहना चाहते थे वह यह है कि इंग्लिश चैनल के कारण इंग्लैंड उस समय जबकि वह अपने राजनीतिक संस्थानों को ठीक करने में व्यस्त था, वह विदेशी आक्रमणों से मुक्त रहा। इसलिए इंग्लैंड की जनता के लिए अपने स्वतंत्रता को प्राप्त करने के लिए भी इन अधिकारों को अपनी जनता को देना सुनिश्चित रहा। इस आश्रय स्थल के महत्व पर अब्राहम लिंकन ने भी ज़ोर दिया था। अपने एक भाषण में उन्होंने अमेरिकी संस्थानों की अविरलता के विषय में कहा था। यूरोप, एशिया और अफ्रीका की सम्मिलित सभी सेनाएँ बोनापार्ट के सेनापतित्व में हज़ारों साल युद्ध करके भी अपनी शक्ति से ओहियो में से पानी नहीं पी सकेंगी या बल्यूरीज के आर पार न जा सकेंगी। इस कथन में भी अब्राहम लिंकन ने सामाजिक पुनर्निर्माण के लिए आश्रय स्थल के महत्व और उसकी अनिवार्यता पर ज़ोर दिया है। इंग्लैंड और अमेरिका की भांति भारत एक सुनिश्चित देश नहीं है। वह सभी तरफ़ से आने वाले मार्गों पर स्थित है, चाहे वे मार्ग भूमि, जल और आकाश मार्ग से ही क्यों न हो। क्योंकि भारत का कोई रक्षा स्थल नहीं है, वह अपने पुनर्निर्माण की कालविधि में भारी आक्रमणों के समय विशृंखलित हो जाएगा। अपने पुनर्निर्माण के लिए भारत को एक सुरक्षावास चाहिए और ब्रिटिश साम्राज्य उसके लिए एक सुरक्षावास है। कौन कह सकता है कि जिसकी भारत को आवश्यकता थी अपने देशवासियों को उस सुरक्षावास का महत्व समझाने में जिसे ब्रिटिश साम्राज्य दे सकता था, रानाडे बुद्धिमान नहीं थे। एक आश्रित राष्ट्र अपने अधिरक्षक राष्ट्र से अपना संबंध विच्छेद करके अपनी स्वतंत्रता पाने के लिए बहुत ही अधीर होता है, परंतु वह ठहरकर यह विचार नहीं करता कि इस स्वतंत्रता का उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यद्यपि तथापि इस प्रकार का विचार बहुत महत्व रखता है। प्रायः इसका अनुभव नहीं किया जाता कि वह ग्रंथि जो आश्रित राष्ट्र का अधिरक्षक राष्ट्र के लिए अधिक आवश्यक होती है, यह निर्भर करता है आश्रित राष्ट्र की आंतरिक परिस्थितियों पर आश्रित राष्ट्र पूर्णतः एक हो सकता है। आश्रित राष्ट्र कई भागों से मिलकर भी बन सकता है। वे भाग ऐसे भी होते हैं जो कभी पूर्ण न बने या वे भाग ऐसे भी हो सकते हैं जो अभी तक एक न हो, किंतु अधिक समय तक साथ साथ विचार विमर्श के बाद एक हो जाए। अनुबंधन तोड़ने का जो प्रभाव आश्रित राष्ट्र पर पड़ेगा वह आश्रित राष्ट्र का आंतरिक दशा पर निर्भर करेगा। जो राष्ट्र पूर्णतः संगठित है उसके द्वारा अनुबंधन विच्छेद करना बहुत ही शुभ होगा। जिस राष्ट्र के भाग कभी पूर्णतः एक नहीं हो सके उसके द्वारा अनुबंधन विच्छेद का प्रभाव न तो कुछ शुभ या न कुछ अशुभतर इस बात पर निर्भर करता है जिस प्रकार कोई व्यक्ति उसको देखता है। परंतु तीसरी स्थिति में भय निश्चित होता है। अपरिपक्व अनुबंध विच्छेद निश्चय ही विच्छिन्नता को प्राप्त होता है, जहाँ की एकता वांछनीय एवं संभव हो। यह एक निरुद्देश्य कार्य होता है कार्य होगा। यह एक निरुद्देश्य कार्य होगा। यह दूसरा भय था जिसके प्रति रानाडे अपने देशवासियों को सावधान करना चाहते थे। कौन है जो कह, कह सके कि संचेतना को देने के कारण रानाडे बुद्धिमान नहीं थे। जो इसकी आवश्यकता पर शंका करना चाहते हैं उन्हें चीन की ओर देखना चाहिए। तीस साल से चीनी चीनी आंदोलन तीस साल से चीनी आंदोलन प्रारंभ हुआ। क्या चीनी लोग सन्निवेशित हो गए हैं? नहीं। लोग अब भी पूछते हैं, चीनी आंदोलन कब समाप्त होगा? और वे लोग जो चीन की स्थिति से परिचित हैं इससे इससे अच्छी बात नहीं कह सकते कि संभवतः अगले सौ साल में। क्या चीन में सभी चीनियों का समर्थन प्राप्त कर, करने करके एक स्थायी सरकार बना ली है? कदापि नहीं। निसंदेह यदि सत्य कहा जाए तो क्रांति के बाद चीन जैसा पहले था उससे बहुत ही अधिक विच्छिन्नता और विभाजन की भूमि अब बन गया है। क्रांति ने ऐसी भारी अस्त व्यस्तता कर दी है कि उस उसी की स्वतंत्रता भयास्पद हो गई है। थोड़े से भारतीय ही इस तथ्य के बारे में जानते हैं कि यदि चीन ने इस क्रांतिकृत अस्त व्यवस्था के कारण अपनी स्वतंत्रता अब तक नहीं गंवाई है तो वह इसलिए कि चीन के बहुत से शत्रु हैं और उनमें आपस में यह निश्चित नहीं हुआ है कि कौन पहले चीन को निगल जाए। चीनी क्रांति एक भयंकर भूल थी। वह यह युवान ची काई की सम्मति थी। उसने कहा था, मुझे संदेह है आया कि चीन की जनता वर्तमान में गणराज्य के लिए परिपक्व है या आया कि वर्तमान परिस्थितियों में गणराज्य चीनी जनता के उपयुक्त है। समिति राजतंत्र की स्वीकृति स्थितियों को सामान्य बना देगी और स्थायित्व को उस सरकार से बहुत शीघ्र ही प्राप्त कर लेगी जो इस उद्देश्य को पाने के लिए प्रयोगात्मक रूप में जनता की विवेकशीलता के प्रतिकूल या चीन की वर्तमान परिस्थितियों के प्रतिकूल बनेगी। वर्तमान सम्राट को बनाए रखने के लिए मेरी युक्ति केवल यही है कि मैं संवैधानिक राजतंत्र में विश्वास करता हूँ। यदि हम सरकार के उस रूप सरकार के उस रूप में देखते हैं यदि हम सरकार को उस रूप में देखते हैं तो फिर कोई ऐसी और सरकार नहीं है जिसके लिए जनता उसके स्थान पर स्वीकृत हो जाए। इस संकट काल में मेरा मुख्य ध्येय यही है कि चीन को आने वाले विनाश और अन्य बुराइयों से बचाना चाहता हूँ। वे लोग जो सोचते हैं कि चीन भारतवासियों के लिए उदाहरण न होकर एक चेतावनी सा है, रानाडे को भारतीय स्वतंत्रता के विरोध का दोष दोष देने की भावनाओं से कोसों दूर प्रसन्न होंगे कि वे अपरिपक्व क्रांति की बुराइयों के पूर्वाभास और अपने देशवासियों को उसी प्रकार के कदम उठाने के संबंध में चेतावनी देने की बुद्धिमत्ता रखते थे। भावी संतति सर्वदा महापुरुषों की अंतिम वाणी और अंतिम खेदों में अभिरुचि रखता है। महापुरुषों के अंतिम संदेश सर्वदा ही उनके इस संसार के अनुभव और दूसरे संसार की परिकल्पना के अभिव्यंजक नहीं होते हैं। उदाहरणार्थ सुकरात के अंतिम विचार थे क्रोटो को बुलाकर कहना कि हमें अस्क्यूलेपियस को एक मुर्गा देना, इस ऋण को चुकाया जाए, किसी प्रकार भी इसकी उपेक्षा न की जाए। किंतु उनके अंतिम खेद सर्वदा अभिव्यंजक और विचारणीय होते हैं। नेपोलियन का उदाहरण लीजिए। अपने मृत्यु के पूर्व जब वह सेंट हेलेना में बंदी था, उसने अपने तीन प्रमुख अंतिम खेद अपने आप प्रकट किए। वे ये थे कि वह अपने जीवन के उच्चतम समय में मृत्यु को प्राप्त नहीं हुआ, कि उसने मिस्र को छोड़ दिया और उस और अपने पूर्व देश को विजय करने की महत्वाकांक्षा त्याग दी। और अंतिम महत्वपूर्ण बात थी वाटरलू की उसकी पराजय। क्या रानाडे को भी कोई उच्च खेद था? यदि उनको कोई खेद था भी तो वह इस प्रकार का नहीं था जैसा नेपोलियन का, जिसने उसके चित्त को विचलित कर रखा था। रानाडे सदा सेवा करने के लिए जीवित रहे, यश गौरव के लिए नहीं। यह उनके लिए बहुत छोटी बात थी कि उनकी मृत्यु के क्षण के के क्षण वे गौरवान्वित थे या अगौरवान्वित, या उनकी मृत्यु एक हीरो या एक विजेता या एक स्वामी के रूप में हुई, अथवा उनकी मृत्यु एक सामान्य पुरुष के रूप में सामान्य जुकाम से हुई। वस्तुतः रानाडे किसी पश्चाताप से विचलित नहीं थे। जहाँ तक अभिलेखों से पता चलता है, रानाडे किसी ऐसी घटना और कार्य के संबंध में चिंतित नहीं थे जिसके लिए उन्हें कोई खेद हो। उनकी बड़ी सुखद और शांतिपूर्ण मृत्यु हुई, परंतु यह एक सामयिक प्रश्न होगा कि यदि रानाडे आज जीवित होते तो उन्हें कुछ खेद अवश्य होता। मैं असंदिग्ध हूँ कि एक बात ऐसी है जिसके विषय में उन्हें उन्हें अवश्य शोक होता, अर्थात भारत में लिबरल पार्टी की वर्तमान स्थिति पर। भारत में लिबरल पार्टी की वर्तमान स्थिति क्या है? लिबरल पार्टी एक दुर्घटना है। निसंदेह यह एक बहुत ही मृदुल स्पष्टीकरण है।
लिबरल पार्टी तो भारतवासियों के लिए हास्यास्पद हो गई है। लिबरल लोग भारत राजनीति में घृणास्पद हो गए हैं। नॉर्टन की भाषा के अनुसार जो एक दूसरे के विषय में प्रयुक्त हुई थी, वे जनता द्वारा त्यक्त, सरकार द्वारा अनधिकृत, किसी के लिए सद्गुणी नहीं, किंतु दोनों द्वारा अभिशप्त हैं। एक समय था जब लिबरल पार्टी कांग्रेस की प्रतिद्वंदी थी। आज लिबरल पार्टी का कांग्रेस के साथ वही संबंध हो गया जो एक कुत्ते का अपने मालिक से होता है। किसी किसी समय कुत्ता अपने स्वामी पर भी भौंकता है, परंतु अधिकतर वह अपने जीवन में उसके पीछे चलने में ही संतुष्ट रहता है। यदि वह कांग्रेस की दुम नहीं तो लिबरल पार्टी क्या है? प्रायः लोग पूछते हैं कि लिबरल पार्टी कांग्रेस में विलीन क्यों नहीं हो जाती? इसी प्रकार उसकी व्यर्थ स्थिति हो गई है। लिबरल पार्टी की मृत्यु पर रानाडे किस प्रकार खेद किसी किस प्रकार खेद प्रकट नहीं करते? कोई भारतीय भी खेद प्रकट करने से कैसे रुक सकता है? लिबरल पार्टी का विघटन उदारवादियों के लिए एक दुखद घटना है, परंतु देश के लिए तो यह अनर्थ ही है। एक जनतांत्रिक सरकार के लिए इस पार्टी की उपस्थिति इतनी आवश्यक है कि वह बिना इसके अपने प्रचलित रहने की संभावनाओं के विषय में सोच भी नहीं सकती, जैसा कि एक प्रमुख अमरीकी इतिहासकार कहता है। यह कल्पना करना आसान है कि हमारे संवैधानिक संगठन का कोई भाग विनष्ट हो जाए या संविधान में वर्णित एक बड़ा भाग डुबो दिया जाए, किंतु यह सोचना असंभव है कि हम राजनीतिक संगठन के बिना निर्वाह कर सकें। वे हमारे जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक है। निसंदेह पार्टी के नियंत्रण और अनुशासन के बिना किसी देश में मतदाताओं के समूह द्वारा शासन करने के लिए प्रयास करना जेम्स ब्राइस की भाषा में वैसा ही है जैसे बिना सूचना दिए गए भागीदारों के मत प्राप्त करने करके एक रेल बोर्ड का प्रबंध करने का प्रयास करना या यात्रियों के मत प्राप्त करके एक जहाज के चलाए जाने का मार्ग निश्चित करना। यह एक अकाट्य सत्य है कि एक पार्टी का होना लोकप्रिय सरकार के लिए अनिवार्यतः संगति है, किंतु यह भी समान रूप से अकाट्य सत्य ही है कि एक पार्टी का शासन एक लोकप्रिय सरकार के लिए विनाशकारी होता है। जर्मनी और इटली का उदाहरण इस विषय में सर्वाधिक विश्वसनीय साक्ष्य है। एक दल तंत्रीय सरकारों ने चेतावनी प्राप्त करने के स्थान पर हम उन्हें अपने यहाँ चलाने के लिए आदर्श मान रहे हैं। राष्ट्रीय सुसंगठन के नाम पर इस देश में एक दलीय शासन का नारा लगाया जा रहा है। वे लोग जो ऐसा कर रहे हैं, ऐसा सोचने में असफल हैं कि एक दल सरकार की परंपरा में अत्याचार की संभावनाओं के साथ ही सार्वजनिक कार्यों में भ्रांत निर्देशन की संभावनाएं सन्निहित हैं। एक दल के द्वारा लोकप्रिय सरकार को चलाने का अर्थ है लोकतंत्र को केवल राजतंत्र का रूप दे देना, जो इसकी आड़ में अपना कार्य करता रहता है। किस तरह एक दल के अंतर्गत बनी हुई सरकार के अंतर्गत अत्याचार एक कोरी कहावत ही नहीं रहती, वरन एक भयावह तथ्य बन जाता है। इसे हम भारत में कांग्रेस शासन के अंतर्गत अनुभव कर रहे हैं। क्या हमसे राजगोपालाचारी द्वारा यह नहीं कहा गया कि कार्यकारिणी और न्यायपालिका को पार्थक्य पृथक जो ब्रिटिश शासन में अनिवार्य था, अब तक अब भारत में उसकी आवश्यकता नहीं है? क्या इसके शासकों का क्या इससे शासकों का स्वार्थ प्रकट नहीं होता? यदि अधितंत्र निर्वाचित कर लिया जाए तो वह स्वच्छंद तंत्र हुए बिना रुक नहीं सकता, क्योंकि शासक हमारे अपने संबंधी हैं। इस कारण स्वच्छंद तंत्र सुसम्मत नहीं हो जाता। इसे निर्वाचन का विषय बनाकर भी स्वेच्छाचारी शासन की यह प्रतिभूति नहीं है कि स्वच्छंद तंत्र नहीं होगा। स्वेच्छाचारी शासन तंत्र के विरुद्ध एक ही प्रतिभूति है कि उसे शासनहीन होने की संभावना, उसे गद्दी से नीचे लाने की संभावना और एक प्रतिद्वंदी दल द्वारा उसका स्थान लेने की संभावनाओं से सामना करना पड़े। प्रत्येक सरकार अपने निर्णयों में गलती करती है, बहुत अधिक दुशासन करती है। और ऐसी थोड़ी नहीं है जो भ्रष्टाचार, अन्याय और उत्पीड़न के कार्य और दुर्विश्वास को फैलाती है। कोई सरकार अनिवार्यतः आलोचना से मुक्त नहीं होती, परंतु सरकार की आलोचना कौन करता है? यदि व्यक्तियों पर छोड़ा जाए तो यह कभी नहीं हो सकता। सर टोबी अपने पीछे एक सम्मति छोड़ गए हैं कि एक व्यक्ति को अपने शत्रु के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए। उन्होंने कहा, अतिशीघ्र जैसे ही आप उसे देखो, पीछे हट जाओ और जैसे ही उसे ललकारो, भयंकरता से टूट पड़ो। परंतु यह व्यक्ति के लिए संभव नहीं है जो सरकार के विरुद्ध लड़ना चाहते हैं। व्यक्तियों के विरुद्ध बहुत सी बातें हैं जो सफलता से अपना कार्य करती हैं। पहली बात जिसे ब्राइस महोदय बहुजन का विनाशवाद कहते हैं, चेतना से आती है। असहाय अवस्था की वह चेतना जो इस विश्वास से उत्पन्न होती है कि लोगों के कार्य बहुत के कार्य बहुमत की उस शक्ति से प्रभावित होते हैं जिसकी चाल को व्यक्तिगत प्रयासों से रोका नहीं जा सकता। दूसरे बहुमत के द्वारा अत्याचार की संभावना है, जो प्रायः व्यक्तियों के दमन और उनको दंड का भाजन बनाने या अन्य सामाजिक अयोग्यताएँ लाने में प्रदर्शित होती है। इसका अच्छा अनुभव हम सबको कांग्रेस शासन में हुआ। तीसरे गुप्तचर विभाग सीआईडी, गेस्टापो और अन्य सहायक विभागों की निगरानी करने और उनका दमन करने के लिए होता है।
स्वतंत्रता का रहस्य साहस में है और व्यक्तियों के अंदर साहस उत्पन्न होता है। दल के रूप में व्यक्तियों का संगठन होने से एक सरकार को चलाने के लिए एक पार्टी आवश्यक है, परंतु सरकार को स्वेच्छाचारित स्वेच्छाचारिता अपनी इच्छा से चाहे जो मर्जी कर, करे, इससे बचाने के लिए दो पार्टियां अनिवार्य हैं। एक लोकतंत्रीय रह सकती है जबकि इसमें दो पार्टियां कार्य करें, एक पार्टी सरकार के पक्ष में और दूसरी विरोध पक्ष में, जैसा कि जेनिंग इले जी कहते हैं। यदि विरोध पक्ष नहीं है तो लोकतंत्र नहीं है। यदि विरोधी पक्ष नहीं है तो लोकतंत्र नहीं है। महामहिम का विरोध पक्ष व्यर्थ वाक्यांश नहीं है। महामहिम को जिस प्रकार सरकार की आवश्यकता है उसी प्रकार विरोध पक्ष की भी। इन विचारों के प्रकाश में इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि भारत में लिबरल पार्टी की समाप्ति एक भयानक अस्त व्यवस्था नहीं है। लिबरल पार्टी के पुनर्गठन या एक दूसरी नई पार्टी के संगठन के बिना स्वतंत्रता संग्राम का परिणाम होगा स्वतंत्रता की विलुप्ति, क्योंकि स्वेच्छाचारी स्वेच्छाचारी शासन तंत्र स्वतंत्रता का विरोधी है, चाहे वह स्वच्छंद तंत्र स्वदेशी हो या विदेशी। बड़ी दया आती है कि भारतीय लोगों को यह तथ्य दृष्टिगत नहीं लग, नहीं होता, परंतु मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि वे लोग जो चिल्ला रहे हैं कि कांग्रेस ही एक संस्था है और कांग्रेस ही राष्ट्र है, एक दिन अपने निर्णय पर अनुताप करेंगे। लिबरल पार्टी क्यों समाप्त हुई? क्या रानाडे के दर्शन में कुछ भ्रांति है? क्या लिबरल पार्टी के लोगों में कुछ भ्रांति है? क्या लिबरल पार्टी का कार्यान्वयन त्रुटिपूर्ण है? मैं प्रथम प्रश्न के विषय में कहता हूँ कि रानाडे के दर्शन में मूलतः कोई त्रुटि नहीं है। न दोनों के विषय में यह कहा जा सकता है कि कांग्रेस के सर्वोत्तम सिद्धांत हैं और लिबरल पार्टी के सर्वोत्तम मनुष्य। लिबरल पार्टी में दोनों हैं। मेरे विचार से जिस कारण लिबरल पार्टी लुप्त हुई है वह उसके संगठन में पूर्णतः कमी है। लिबरल पार्टी की संगठनात्मक संगठनात्मक कमजोरियों को प्रकट करना भी अहितकर नहीं होगा। जैसा कि पेंडलटन हेरिंग जी ने अपने ग्रंथ पॉलिटिक्स ऑफ डेमोक्रेसी के एक खंड में व्यक्त किया था, एक पार्टी का संगठन तीन समकेंद्रीय घेरों में व्याप्त होता है। केंद्र का घेरा पार्टी संगठन के श्रेष्ठ शासन का प्रतिनिधित्व करता है, जो दल की उच्च कामना हाई कमांड कहलाता है। इससे जो संबंधित होते हैं, इसके कार्यकर्तागण जो प्रधानता पार्टी संगठन से अपनी जीविका कमाने में रुचि रखते हैं, चाहे तो पार्टी के पदाधिकारी बनकर या सार्वजनिक पदों पर कार्य करके, वे व्यावसायिक राजनीतिक कहलाते हैं और पार्टी के संचालन यंत्र बनते हैं। इन दोनों आंतरिक दलों, उच्च कमान और संचालन यंत्र से घिरे हुए व्यक्तियों का एक बड़ा घेरा है जो पार्टी से परंपरा और भावनात्मक भक्ति की डोर से बंधे हुए हैं। वे पार्टी द्वारा उद्घोषित सिद्धांतों पर विचार करते हैं। उनका अधिकतर समय पार्टी के व्यावसायिक कार्यकर्ताओं और नेताओं के बजाय उनके उसके सिद्धांत और लक्षणों से होता है। वे पार्टी के अभिलेखों को नहीं वरन पार्टी के सिद्धांतों के लिए मत देते हैं। इस दूसरे घेरे के बाहर ऐसे व्यक्ति का व्यापक समूह होता है जो किसी पार्टी से बंधित नहीं होते। यह प्रवाहित जनता है। इनके अबंधित होने के होने का कारण यह है कि या तो क्योंकि वे निरुद्देश्य विचारहीन हैं या क्योंकि उनके विशेष हित होते हैं जो किसी पार्टी के कार्यक्रम में सम्मिलित नहीं होते। वे लोग जो दूसरे घेरे के बाहर हैं, एक राजनीतिक पार्टी का सर्वाधिक शक्तिशाली कार्यक्षेत्र निर्मित करते हैं। वे ही मूल्यवान हैं जिन्हें एक पार्टी को अवश्य अधिकार में करना चाहिए। इस मूल्य निधि को अधिकृत करने के लिए सिद्धांतों को व्यक्त करना और नीतियों का निर्धारण करना ही पर्याप्त नहीं है। जनता सिद्धांत और नीतियों में अभिरुचि नहीं रखती, परंतु वे कार्यों के पूर्ण करने में अभिरुचि हो, होते हैं अभिरुचित होते हैं। एक पार्टी के लिए जो आवश्यक है वह है व्यक्तिगत सम्मति को शुद्ध सुधाकार जनमत में परिणत करना। किसी विशेष सिद्धांत के पीछे इस पवित्रीकरण या जनमत के निर्माण में प्राप्त शक्ति ही पार्टी का मुख्य काम हो जाता है। सिद्धांतः राजनीतिक दल जनमत को प्रकट करने या कार्य रूप में परिणत करने के लिए प्रतिनिधि संस्था होते हैं, परंतु प्रक्रिया में दल जनता को सीधे प्रभावित करते हैं और प्रायः जनमत को नियंत्रित करते हैं। निसंदेह यही एक पार्टी का प्रमुख कर्म है। इसके लिए एक पार्टी दो कार्यों को अवश्य करे। प्रथम यह कि जनसंपर्क अवश्य करे। यह अपने माल, सिद्धांत, नीति, विचार और प्रत्याशियों के साथ जनता के मध्य में अनिवार्यता पहुँचे। दूसरे, यह अपने इस माल के संबंध में अपना प्रचार कार्य करे या उनको उत्साहित करे, अपना ज्ञान उनको दे। पुनः ब्राइस महोदय के मतानुसार मतदाताओं को अपने भावी राजनीतिक सिद्धांतों के संबंध में जानकारी दे, अपने नेताओं और अपने विरोधियों को के अपराधों के संबंध में सूचित करें। ये कुछ मौलिक तथ्य हैं जिनसे संगठित काम करने का अवसर मिल सकता है। एक पार्टी जो इस प्रकार संगठित कार्य करने में असफल होती है उसे एक राजनीतिक पार्टी कहलाने का कोई अधिकार नहीं। लिबरल पार्टी ने एक संगठन के नाते इसमें से कौन से कार्य को पूरा किया है? लिबरल पार्टी की केवल हाई कमान है, इसका संचालन यंत्र नहीं है। किसी संचालन यंत्र के न होने के कारण हाई कमान एक छाया मात्र है। इसका अनुयायी दल परंपरा बंधनों में बंधे समकेंद्रक घेरे के लोगों तक सीमित है। नेताओं के पास भावनात्मक श्रद्धा को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ नहीं है। उनके पास एक समूह के साथ लगाने के लिए संघर्षशील नारे नहीं हैं। लिबरल पार्टी जनसंपर्क में विश्वास नहीं करती। जनता के प्रमुख समुच्चय के पृथक इतनी अधिक एक, एकांतक और पृथकता किसी पार्टी के संबंध में सोचना भी कठिन होगा। यह दूसरे व्यक्तियों को अपने में मिलाने वाले आभ्यंतर में विश्वास नहीं करती। यह बात नहीं कि इसके पास उपदेश करने के लिए कोई उपदेश सिद्धांत नहीं है, परंतु हिंदू धर्म की भांति यह भी एक अन धर्मांतर धर्मांतरीय समुदाय है। यह सिद्धांत और नीतियों के निर्धारण में विश्वास करती है, परंतु उन्हें प्रभावी बनाने के लिए कार्य नहीं करती। प्रचार और ठोस कार्य लिबरल पार्टी के लिए विशेष अवसरों पर गाए जाने वाले गीत हैं, व्यक्तिगत स्वर और वार्षिक सभाएँ, और जब कोई क्रिप्स पधारे या वायसराय कुछ विशिष्ट व्यक्तियों को आमंत्रित करे तो निमंत्रण के लिए शोर करना ही इसके सीमित राजनीतिक कार्य रह गए हैं। क्या यह कोई आश्चर्य की बात है कि यदि लिबरल पार्टी बदनाम हो गई है? लिबरल पार्टी सर्वाधिक मौलिक तथ्य को भूल गई है कि किसी उद्देश्य की पूर्णता के लिए संगठन आवश्यक है और राजनीति में विशेषतः जहाँ तक, जहाँ पर कि विभिन्न तत्वों को नियंत्रित करने का काम बहुत कठिन है। भारत में लिबरल पार्टी के विघटन के लिए कौन उत्तरदायी है? चाहे हम कितने ही खेद के साथ कहें, मैं सोचता हूँ यह मानना पड़ता है कि किसी सीमा तक इस ना, नाटकांत की ज़िम्मेदारी रानाडे पर आती है। रानाडे विशेष वर्गीय व्यक्ति थे। वे उनमें, उन्हीं में पैदा हुए और उन्हीं में उनका लालन पालन हुआ। वे कभी जनता के पुरुष नहीं बने। लिबरल पार्टी पर संयंत्र नहीं है और इस संयंत्र न होने का कारण है कि यह जनसंपर्क में विश्वास नहीं करती है। इस जनसंपर्क के प्रति विराग की भावना रानाडे की वसीयत है। जनसंपर्क से विरत रहने में लिबरल पार्टी रानाडे की परंपरा का अनुगमन कर रही है। रानाडे की एक दूसरी वसीयत लिबरल पार्टी के लिए और है और वह है सिद्धांत और नीतियों को खींचने वाली शक्ति में मिथ्या विश्वास। मेजिनी ने एक बार कहा था, तुम एक व्यक्ति को मार सकते हो, परंतु एक महान विचार को नहीं मार सकते। मुझको यह विचार सर्वाधिक भ्रांत ज्ञात होता है। मनुष्य मरणशील है, इसी प्रकार विचार भी। यह धारणा बनाना भ्रांत है कि विचार अमर है। एक सिद्धांत के लिए प्रचार की उतनी ही आवश्यकता होती है जितनी कि एक पौधे को सिंचाई की, अथवा दोनों बिखर कर मर जाएँगे। रानाडे मेजनी महोदय से सम्मत हो गए और यह विश्वास नहीं किया कि एक विचार को फलने फूलने के लिए परिश्रम, साध्य पालन पोषण की आवश्यकता होती है। यदि लिबरल पार्टी मात्र सिद्धांत और नीतियों के निर्धारण से ही संतुष्ट है तो यह भी रानाडे की इस परंपरा के ही कारण है। उत्तर उदारवादियों का कर्तव्य क्या है? सभी उदारवादी, मैं जानता हूँ, यही कहेंगे कि हमारा कर्तव्य है अपने गुरु का अनुगमन करना। इसके अतिरिक्त एक श्रद्धावान शिष्य समूह का और क्या कर्तव्य होगा? परंतु क्या कोई बात इससे अधिक भ्रांत या इससे अधिक अयोग्य हो सकती है? इस प्रकार के भाव से दो बातें होती हैं। इसका अर्थ है कि एक महापुरुष अपने शिष्यों पर अपने सूत्रों को थोप कर कार्य करता। इसका अर्थ है कि शिष्य को कभी अपने गुरु से अधिक बुद्धिमान नहीं होना चाहिए। ये दोनों कार्य निष्कर्ष भ्रांत है। वे गुरु के साथ अन्याय करते हैं। कोई भी महापुरुष वास्तव में अपने शिष्यों को अयोग्य बनाकर या उन पर अपने सूत्रों और निष्कर्षों को थोप कर अपने कार्य नहीं करता। अपने शिष्यों पर अपने सूत्रों को थोपना एक महापुरुष का कार्य नहीं है। उसका काम उनको प्रोत्साहित करना, उनको अपने गुणों, विभिन्न प्रयोगों और परिश्रम साध्यता के लिए जागृत करना। फिर शिष्य अपने गुरु के निष्कर्ष को स्वीकार करने के लिए बाध्य नहीं है। अपने गुरु के सूत्रों या उसके निष्कर्षों को अस्वीकार करने में शिष्यों के ऊपर अकृतज्ञता का दोष नहीं आता, क्योंकि जब शिष्य उनको अस्वीकार करें तो भी वह बाध्य है अपने मास्टर को हार्दिक श्रद्धा के साथ मानने के लिए अपने मानने के लिए। आपने मुझे स्वयं में जागृत किया, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। गुरु को इससे कम का कोई अधिकार नहीं है। शिष्य इससे अधिक प्रदान करने में करने को बाध्य नहीं है। अतः यह गुरु के प्रति साथ प्रति साथ ही स्वयं शिष्य के लिए भ्रांत धारणा है कि वह अपने गुरु के सूत्रों और निष्कर्षों के साथ स्वयं बंधित हो। उसका कर्तव्य यही है कि वह सिद्धांतों को समझ ले। यदि उनसे उनसे यह सहमत होता है तो उनका प्रचार करे। भगवान बुद्ध ने यही चाहा, ईसा मसीह ने यही चाहा। मुझे विश्वास है कि रानाडे की भी यही इच्छा होनी चाहिए। इससे यही निष्कर्ष निकलता है कि यदि उदार लोग रानाडे में विश्वास करते हैं और उनसे प्रेम और श्रद्धा करते हैं तो उनका सर्वोच्च कर्तव्य मात्र एकत्रित होकर उनके गुणगान करना नहीं, वरन अपने आप को संगठित करके रानाडे के उपदेशों का प्रचार उपदेशों का प्रसार करना है। इस कर्तव्य को आगे बढ़ाकर इस कर्तव्य को आगे बढ़कर पूर्ण करने के संबंध में उत्तरवादियों संबंध में उदारवादियों से क्या आशा की जाए? संकेत तो बहुत ही निराशाजनक है। गत निर्वाचनों में उन्होंने सीटों के लिए चुनाव भी नहीं लड़े, परंतु इससे कुछ नहीं होता। जब right honourable Srinivas Shastri Liberal Party के जाज्वल्यमान नेता ने यह घोषणा की कि वे कांग्रेस की सफलता चाहते थे। कौरवों के दान पर पलने वाले और उनके शत्रु पांडवों की विजय चाहने वाले भीष्म के अविश्वसनीय और राजद्रोहात्मक आचरण के अतिरिक्त इस घटना के समांतर कोई घटना नहीं मिलती। इससे यह प्रकट होता है कि उदारवादी भी रानाडे के उपदेशों में विश्वास नहीं करते। यदि लिबरल पार्टी के स्वास्थ्य की यही सामान्य दशा है तो यही श्रेष्ठ है, श्रेष्ठतर है कि पार्टी समाप्त हो। इससे नवीन उत्थान का मार्ग साफ होगा और हम उदारवादी और उदारवाद की व्यर्थ बकबक की क्लांति से मुक्त होंगे। इस प्रकार की घटना पर रानाडे भी अपनी समाधि से संतोष प्रकट करेंगे। यह पुस्तक यही समाप्त होती है। मैं निखिल सबलानिया नई दिल्ली से आपको बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के लेख रानाडे, गांधी और जिन्ना, जो कि पुस्तक के रूप में है, वह आपको सुना रहा था। यदि आपको बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुस्तकें चाहिए तो मुझे इस फ़ोन नंबर पर संपर्क करें 8527533051। ईमेल है S A B L A N I A N at the rate Gmail dot com. हमारा फेसबुक पेज है D R space B R space Ambedkar books, doctor B R Ambedkar books. धन्यवाद। जय भीम, जय भारत, नमो बुद्धाय।